इस लेसन में हम बात करेंगे different types of YouTube posts और उसके बाद हम बात करेंगे यूट्यूब का एल्गोरिथम कि यूट्यूब का एल्गोरिथम क्या होता है और वो किस अंदाज में काम करता है, और साथ में हम उसकी कुछ टिप्स भी देखेंगे जिससे हम अपने चैनल को काफ़ी तेज़ी के साथ ग्रो कर सकते हैं। और ये वाकई में पॉसिबल है इजीली यूट्यूब के ऊपर ग्रो करना, अगर आप, अ, इन टिप्स के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दें तो। वालेकुम सलाम बिलाल। अच्छा, तो पहली चीज़ अब हम स्टार्ट करते हैं कि, अ, डिफरेंट टाइप्स ऑफ जो मैं फेसबुक पोस्ट बताई थी, उसके अलावा इंस्टाग्राम, टिकटॉक सबकी बताई है मैंने। तो यूट्यूब की भी, अ, वैसे एक तो सबसे कॉमन है, यूट्यूब के ऊपर हम वीडियोस अपलोड करते हैं, ठीक है। लेकिन इसके अलावा भी 2 से 3 और है। एक तो नई नई है, आपको पता है, शॉर्ट्स, तीसरा है यूट्यूब लाइव और चौथी है यूट्यूब की कम्युनिटी पोस्ट, ठीक है। तो इन चारों को हम, अ, वन बाय वन देखेंगे। खास तौर पे जो वीडियो है उसकी हम बाकायदा एसईओ करेंगे, ई कॉमर्स की प्रोडक्ट के लिहाज से एसईओ करेंगे। आपको पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस दिखाऊंगा। मोनेटाइजेशन जो मोनेटाइज जो चैनल होते हैं उनमें एक स्टेप इजाफी होता है, तो उसको हम नहीं दिखाएंगे क्योंकि हमारे चैनल नया है बिल्कुल, तो इसमें मोनेटाइज नहीं हुआ हुआ, लेकिन बाकी जो स्टेप है वो सारे, अ, सेम होते हैं। ओके, तो सबसे पहले जो पोस्ट है आप जानते हैं यूट्यूब की वीडियो जो बहुत ही आम है और 2005 से जब से वीडियो, अ, यूट्यूब क्रिएट हुई है तकरीबन 2004-5 से, उस वक्त से वीडियो ही उसका मेन प्लेटफॉर्म रही, यानी कि फॉर्मेट रही है, मीडियम रही है, ठीक है। एक वो यूट्यूब जो है एक वीडियो बेस्ड प्लेटफॉर्म है, साथ में वो एक सर्च इंजन भी है। तो अब हम पहले एक वीडियो अपलोड करना देखेंगे। आप चैनल अगर नहीं आया, नया है आपका, तो आपको यहाँ भी वीडियो अपलोड करने का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ भी मिल रहा है, आप डैशबोर्ड में से भी, यानी कि आप स्टूडियो में से भी जाके कर सकते हैं। काफ़ी सारे ऑप्शन हैं। तो फिलहाल हम सिंपली इस प्लस के बटन में क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमें गो लाइव का भी ऑप्शन मिल रहा है, लेकिन लाइव नहीं जा पाएंगे आप। अ, अपलोड वीडियो का भी ऑप्शन है। तो हम पहले वीडियो को अपलोड करते हैं और उसका जो स्टेप बाय स्टेप चीज़ें मैंने आपको बताई थी कि एसईओ में क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं, वो सारी अब हम इंशाल्लाह अभी लाइव करेंगे। तो एक वीडियो अपलोड करते हैं। तो ये हमें स्टूडियो में लेके जा रहा है, तो हम वहाँ से जाके हम ड्रैग करें या यहाँ से करें, कोई मसला नहीं है। पहले पॉपअप सा ओपन हो जाता था जैसे अब हुआ है, तो वो वहीं पर चैनल पे ही हो जाता था, लेकिन, अ, ये स्टूडियो में आके हो रहा है, कोई मसला नहीं है। तो यहाँ पर सिलेक्ट फाइल्स को मैं वैसे एक वीडियो को पहले अपलोड कर लेता हूँ। ये हमारी वीडियो है जो हमने अपलोड करनी है और मैं यहाँ पे आगे छोड़ देता हूँ। ये ड्रैग एंड ड्रॉप के ज़रिए भी कर सकते हैं हम और सिंपली सिलेक्ट भी कर सकते हैं।
अच्छा, इसके अंदर इसको मैं कैंसिल कर रहा हूँ। इसकी खास वजह यह है कि मैंने एसईओ में आपको एक और चीज़ बताई थी वीडियो अपलोड करने से भी पहले कि आपकी जो आपने पहले कीवर्ड रिसर्च करनी है, ठीक है। पहले मैं इसको टू स्टेप वेरिफिकेशन को डिसमिस कर देता हूँ। तो पहले हम कीवर्ड की रिसर्च करेंगे कि हमने असल में किस कीवर्ड पे डालनी है अपनी वीडियो, उसके बाद हम इसके की जो है ना अपलोडिंग करेंगे। तो अगर मैं आपको वीडियो चलाएं हम, तो वीडियो आप पहले देखें। अच्छा, वीडियो आप सब देखें ताकि आपको पता चले कि आपका प्रोडक्ट क्या है और आपने एसईओ कैसी करनी है। तो आप मुझे बताएं कि आपको स्क्रीन शो हो रही है या नहीं हो रही। आप लोगों को स्क्रीन शो हो रही है वीडियो की? कंफर्म है, ठीक है। अब एक पर्सन कह रहा है कि नहीं हो रही, बाकी सब कह रहे हैं हो रही है। तो चलो मैं एक बार इसको रीशेयर कर लेता हूँ, कोई मसला नहीं। अच्छा, अब सबको उम्मीद हो रही होगी स्क्रीन शेयर और शो। अच्छा, तो मैं ये वीडियो चला रहा हूँ, उसके साउंड मैंने बंद कर दिया है बिल्कुल। वैसे तो पहले ही इसके सीन्स आपको समझ में आ गई है प्रोडक्ट, लेकिन आप प्रोडक्ट के सारे फीचर्स और सब चीज़ें आराम सुकून से समझ लें, क्योंकि आप अगर आपको वीडियो का कंटेंट ही नहीं पता कि क्या है तो आप एसईओ कैसे करेंगे। तो पहले आपको बताओ कि कंटेंट असल में है क्या। तो मैं ये वीडियो चलाता हूँ, ठीक है। तो ये वीडियो थी। अब हम इसकी एसईओ की तरफ जाएंगे, लेकिन पहले हम कीवर्ड रिसर्च करेंगे, उसके बाद हम आगे जाएंगे। अच्छा, तो मैं दोबारा से शेयर करता हूँ स्क्रीन को, और अब हम अपने ब्राउज़र में आ गए। तो अब अगर आपको समझ ना आई हो तो पहली चीज़ ये एक स्पोर्ट वॉच है, वाटरप्रूफ स्पोर्ट वॉच, ठीक है। तो अब हमने इसकी एसईओ करनी है यूट्यूब के चैनल के ऊपर, यानी कि अब हम ये समझ लें कि हम किसी भी क्लाइंट के लिए कर रहे हैं या अपने खुद के लिए कर रहे हैं, कुछ भी आप समझ लें कि अब हमने इसकी एसईओ करनी है ताकि ये रैंक कर सके। तो पहला स्टेप है कीवर्ड रिसर्च। वो हम मैनुअली कीवर्ड रिसर्च करें या किसी सॉफ्टवेयर के जरिए करें, वो हमारी अपनी मर्जी पर है, लेकिन हम यहाँ पर मैनुअली कीवर्ड रिसर्च करेंगे और कुछ कीवर्ड्स में से एक या दो को मेन कीवर्ड समझते हुए हम एसईओ करेंगे। तो सिंपली जाहिर सी बात है, पहले मुझे सर्च करना है। तो अब मैं देखा हूँ अगर कि ये स्पोर्ट वॉच है, इसको हम अलग-अलग भी लिखते हैं। मैं यूट्यूब पे आया था पहले।
ये लेकिन यूट्यूब आज मुझे सजेशन नहीं दे रहा सही से। यूट्यूब आज सोया हुआ है शायद बेचारा, अब सजेशन दे रहा है। अच्छा, अब यहाँ देखिए, यहाँ पर अगर कोई सिर्फ स्पोर्ट वॉच खाली लिख के मैंने स्पेस डाली है तो हमें कुछ रिजल्ट शो हो रहे हैं, जिसमें से कुछ के जो है ना उन्होंने ब्रांड का नाम लिखा हुआ है साथ में, और कुछ बगैर नाम के, और कुछ के साथ जो है ना फीचर्स दिए हुए हैं उनके ना, ठीक है। अब जैसे इस एक में लिखा हुआ है shock resist watch time set, sport watch Skymi company sport watch shock resistant time set, और इसके अंदर ज़्यादातर में यानी कि, अ, उसके तरीके इस्तेमाल करने के तरीके वगैरह कुछ जो है ना बताया हुआ है। लेकिन मैं इसके थोड़ा पहले जाके स्पेस अगर डालता हूँ तो ये हमें क्या रिजल्ट देगा, लेकिन ये बेचारा सही से रिजल्ट यूट्यूब इसके हिसाब से सही से रिजल्ट नहीं दे पा रहा। यूट्यूब सही से रिजल्ट नहीं दे रहा आज, वही 4-5 रिजल्ट दे रहा है। मैं गूगल के ऊपर भी ट्राई करता हूँ, नेट का इश्यू है या तो शायद। देखिए सजेशन तो मेरे पास बहुत सारी है, लेकिन हमें ऐसे मैंने आपको कहा था कि हमने अपनी मर्जी के कीवर्ड नहीं डालने, हम वो डालेंगे जो हमारे, अ, जो कस्टमर है वो सर्च कर रहे हैं, ठीक है। हमें अपने कस्टमर्स की मुताबिक कीवर्ड डालने हैं। अब मुझे स्पोर्ट वॉच अच्छा लगता है लफ्ज़ कि ये सही है, लेकिन हम देख रहा चाह रहा हूँ कि असल में क्या सही है, ठीक है। तो स्पोर्ट वॉच मैं कुछ सर्च करता हूँ फॉर मैन, क्योंकि वो मैन के लिए है, तो एग्जैक्ट वही उसी टाइप के रिजल्ट्स नज़र आ रहे हैं जो हमारी घड़ी थी, खासतौर पे ये वाली। तो इसके अंदर सजेशंस में हम आते हैं। अब देखिए यहाँ पर अगर देखें तो जो लोग सर्च कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के हिसाब से सर्च आ रही है, ठीक है। तो sports watch brands, sports watch online, ठीक है, sports watch for man, best sports watch for man, ठीक है। इसके अलावा men sport watch waterproof, sport watch price in Pakistan. अच्छा, अब यहाँ पर समझें, अगर मैं ज़्यादा डीप एसईओ में जाऊँ, वो खासतौर पर दूसरी एसईओ जो होती है वेबसाइट के लिहाज से, उसमें ना, अ, हर कीवर्ड का एक इंटेंशन होती है, ठीक है। अ, यानी कि कुछ होते हैं जो इंफॉर्मेशनल कीवर्ड होते हैं, कुछ होते हैं नेविगेशनल कीवर्ड होते हैं, कुछ जो है ट्रांजैक्शनल होते हैं, और इसी तरह से अ, एक और किस्म है इसकी।
इंफॉर्मेशनल, नेविगेशनल और साथ में ट्रांजैक्शनल। एक और है जो मेरे जहन से ज़्यादा निकल रही है, किसी को पता है तो मुझे बता भी सकता है। अच्छा, तो इंफॉर्मेशनल जो कीवर्ड होता है ना, वो एक ऐसा कीवर्ड होता है, अ, जिसके अंदर कोई जो सर्च करने वाला है ना, उसका जो मेन क्यूरी होती है, जो उसकी इंटेंशन होती है, वो ये होती है कि वो कोई इंफॉर्मेशन तलाश कर रहा होता है, ठीक है, ठीक है, कोई इंफॉर्मेशन तलाश कर रहा होता है। और जो नेविगेशनल होता है और कमर्शियल होता है, ठीक है, जो चार जो होते हैं टोटल, एक इंफॉर्मेशनल, नेविगेशनल, कमर्शियल और ट्रांजैक्शनल। तो जो नेविगेशन होता है वो ऐसा होता है जिसमें हमें एग्जैक्ट पता होता है कि हमारी डायरेक्शन क्या है, यानी कि हमें वेबसाइट का नाम या ब्रांड का नाम पता होता है, वो हम सर्च में बाकायदा डाल देते हैं। और जो कमर्शियल होता है उसमें काफ़ी हद तक उसका इंटेंशन होता है बाय करने का। और जो ट्रांजैक्शन होता है वो काफ़ी ज़्यादा, यानी कि समझ लो एक हॉट ऑडियंस या हॉट कीवर्ड होता है जिसमें वो बाय करने के लिए तैयार होता है। क्योंकि अब हम एक ई कॉमर्स प्रोडक्ट के हिसाब से बात कर रहे हैं, तो हमें एक ऐसे कीवर्ड चाहिए, या तो वो इन्फॉर्मेशनल हो, ठीक है, या फिर वो एग्जैक्ट ट्रांजैक्शनल हो, लेकिन हमारा जो कंटेंट है उसमें प्राइस की बात नहीं की हुई, ठीक है, उसमें प्राइस की बात नहीं की हुई, तो मैं इसके अंदर ऐसे कीवर्ड सेलेक्ट कर लेता हूँ जो इन्फॉर्मेशनल हो, क्योंकि हम उसमें एक फीचर्स वगैरह और क्वालिटी वगैरह बता रहे हैं, या कमर्शियल भी हो, ठीक है। अब यहाँ पर देखा जाए तो best sports, best sports watch for man, ये एक अच्छा कीवर्ड है और लॉन्ग टेल कीवर्ड है। एक, एक चीज़ देखी जाए तो अगर मैं यहाँ पर कोई और दिखाऊं तो कोई खास, यहाँ पर देखिए ये नेविगेशनल है, इसमें डायरेक्ट दराज का नाम यूज़ किया गया है कि जो सर्च करने वाला है वो दराज के अंदर स्पोर्ट्स वॉच ढूंढना चाह रहा है, ठीक है। जो ब्रांड के नाम यूज़ कर रहे थे वो, वो एग्जैक्ट उस ब्रांड की वॉच देखना चाह रहे थे। तो हमारे लिए ये काम के नहीं होते थे क्योंकि उनके एग्जैक्ट जो पर्पज़ होता है वो दूसरा होता है, वो उस वेबसाइट पर जाना चाहते हैं, वो हमारी वेबसाइट पर आना नहीं चाहते। या तो हमें ट्रांजैक्शनल चाहिए जैसे ये प्राइस, ठीक है, या बाय या सेल बाकायदा लफ्ज़ लिख दे, या फिर ये इन्फॉर्मेशन को मैं यूज़ कर लेता हूँ। इसकी जो सर्चेज होती है वो थोड़ी ज़्यादा होती है, ट्रांजैक्शनल की सर्चेज थोड़ी कम होती हैं। तो मैं अभी फ़िलहाल इस एक को अपने जहन में बनाते हुए देखें, कीवर्ड रिसर्च इससे ज़्यादा होती है, ठीक है। अगर मैं वो सारी कीवर्ड रिसर्च यहाँ पर करने लगा तो हमारे दो घंटे से ज़्यादा यहीं गुजर जाएंगे, ठीक है। क्योंकि कीवर्ड रिसर्च है ना, रिसर्च कोई आसान काम, ये एक दो मिनट का काम नहीं होती। लेकिन मैं इस एक कीवर्ड को बेस बनाते हुए हम एसईओ को कुछ ऊपर नीचे करते हैं। मिसाल के तौर पर इसको मैं सर्च कर लेता हूँ। अब आप देखें कि ये वेबसाइटें और वगैरह वगैरह आ रही हैं, कुछ और सजेशन भी हमें मिल जाएंगे, लेकिन मैं बहरहाल इसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं इसमें कोई भी पे टूल यूज़ नहीं करूँगा, मैनुअली करके देखेंगे ताकि हम मैनुअली अपलोड करना सीखें। तो अब मुझे पता है कि ये मेरी कीवर्ड है मेन। मैंने आपको कहा हमेशा कि एक प्राइमरी कीवर्ड होगा, बाकी सारे सपोर्टिंग कीवर्ड्स हो सकते हैं, लेकिन प्राइमरी कीवर्ड सिर्फ एक होगा। तो ये मैंने एक इस कीवर्ड को रख लेता हूँ। इसमें सिर्फ स्पोर्ट्स वॉच फॉर मैन भी मेरा कीवर्ड है, सिर्फ स्पोर्ट्स वॉच भी कीवर्ड है और best sports watch for man भी, यानी कि चार पांच कीवर्ड्स का एक मजमुआ है समझ लो ये। तो मैं एक पूरे कीवर्ड को ले रहा हूँ और ये मुझे चार पांच वर्ड्स के अंदर रैंक करने में आसानी देगा। मैं इसी को मेन कीवर्ड समझता हूँ। तो अब मैं जब एसईओ करने लगूंगा तो जैसे मैंने पहले, पहले कहा है आपको कि पहले आप उस फाइल का नाम वही रखेंगे जो आपका मेन कीवर्ड है। तो मैं अपने फाइल के नाम पे आ जाता हूँ, फाइल के अंदर इसका नाम मैं अपडेट करता हूँ और एग्जैक्ट वही रखूँगा जो मेरा कीवर्ड है, ठीक है। अब मैं इसको अपलोड करूँगा। वापस आता हूँ अपने स्पोर्ट्स वॉच में, सॉरी अपने चैनल पे, अपलोड वीडियोस, और हम ये अपलोडिंग लगा देते हैं। अब जो हमारी फाइल का नाम है वो एग्जैक्ट वही है जो हमारा कीवर्ड है, ठीक है। यहाँ पर फाइल नेम आपको शो हो रहा है। अब हम इसकी एसईओ करने लगेंगे। तो जैसे मैंने कहा ये 4 से 5 स्टेप होते हैं जो, जो मोनेटाइज चैनल होते हैं उसके अंदर एक स्टेप इजाफी होता है, वो मोनेटाइज का होता है, मोनेटाइजेशन का होता है, जिसमें वो एड सेलेक्ट करने का ऑप्शन देता है। अच्छा, एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये मैं किसी और की वीडियो यूज़ नहीं कर रहा, ये मेरी अपने ज़ाती वीडियो है, इसमें मुझे किसी किस्म का कॉपीराइट की टेंशन नहीं है। तो इसलिए अगर आप भी कोई ट्राई करना चाहें तो ऐसी वीडियो को ट्राई करें जिसमें आपको कॉपीराइट की टेंशन ना हो। तो अब ये कीवर्ड हमारा मेन है, तो जैसे मैंने आपको कहा है कि पहले 60 वर्ड्स में अपने आपने अपने कीवर्ड को रखने की कोशिश करनी है। पहले 60 करेक्टर में टाइटल के अंदर आपका टाइटल इंपॉर्टेंट है और डिस्क्रिप्शन, तो बाकी सब चीज़ हम आगे दोबारा से डिस्कस करने वाले हैं। तो मैं टाइटल डिस्क्रिप्शन को डालूंगा थोड़ा सा, और थंबनेल में डाल नहीं सकता कस्टम क्योंकि मैंने टू स्टेप वेरिफिकेशन नहीं की हुई। बाकी चीज़ें हम यहाँ पर सेटिंग देखेंगे। तो अब टाइटल वैसे तो सही लिखा हुआ है मेरा, अब ये वो मैं इसमें स्पेस ख़त्म करना चाहता लेकिन मैं वो कीवर्ड रखूंगा जो सर्च हो रहा है, ठीक है, अपनी मर्जी का नहीं करूंगा। अभी best sports watch for man search हो रहा है गूगल के ऊपर भी और ऑलमोस्ट यूट्यूब के ऊपर भी सर्च हो रहा होगा, ठीक है, इसमें कोई शक वाली चीज़ नहीं है। 19-20 का फर्क हो सकता है लेकिन ये सर्च हो रहा होगा। यूट्यूब आज मुझे सजेशन नहीं दे रहा था, वरना मैंने यूट्यूब पे से ही इसको डालना था, शायद कोई नेटवर्क की इशू की वजह से। अब यहाँ पर मुझे कुछ और एडिशनल चीज़ें भी डालनी है जो उसको अट्रैक्टिव बनाए, ठीक है। तो पहली चीज़ तो मैं क्या साल का डाल रहा हूँ कि अब जो साल स्टार्ट होने वाला है बारह तेरह दिन चौदह दिन के बाद 2023, तो अब जो सर्चेज होंगी वो ये देखने, देखने के लिए होंगी कि 2023 के लिए सबसे बेस्ट क्या है, बेस्ट स्पोर्ट्स वॉच क्या है, best sports watch for man. तो इसके हिसाब से मैं डाल देता हूँ। सिर्फ एक मिनट आपको रुकना होगा।
मैं वापस शेयर करने लगा हूँ। अच्छा ठीक है, तो ये मैंने एक कीवर्ड डाला। अब मैंने आपको जैसे बताया अभी सिर्फ हमारे 30 करेक्टर हुए हैं, ठीक है, सिर्फ 30। हम 60 आराम से एक अच्छा, अ, लिमिट है 60-70 के दरमियान की, वरना आप 100 तक भी जा सकते हैं। तो अब मैं यहाँ पर कुछ और डालता हूँ। अगर मैं मिसाल के तौर पर, अ, वाटर प्रूफ वॉच थी, वो ड्यूरेबल वॉच थी, और भी डिफरेंट चीज़ें थी, लेकिन मैं क्या करता हूँ, मुझे सब, मैं समझ रहा हूँ कि मुझे नहीं पता यार इसमें क्या चीज़ डालनी है, मुझे समझ नहीं आ रही, तो मैं सिंपली इस कीवर्ड को ही सर्च करता हूँ। मैं देखता हूँ कि दूसरे लोग क्या यूज़ कर रहे हैं, क्या डाला है उन्होंने, उनका थंबनेल कैसा है, ठीक है। आपको आइडिया नहीं मिल रहा, आप सर्च कर लें। अब यहाँ देखिए, top 5 best sports watch in 2022, 7 best military watches for man. अच्छा, ये 1.3 मिलियन व्यूज ले चुकी है। Military grade smart watch, T X pro unboxing and review, best running watches. अब देखिए इसने एक इजाफी चीज़ डाली जो बाकी लोग नहीं डाल रहे, best smart watches 2022 that are not the Apple watch. ठीक है, इसने एप्पल के नाम को इस्तेमाल किया कि देखिए स्मार्ट वॉच है लेकिन वो एप्पल वॉच भी नहीं और है भी बेस्ट। ठीक है, ये एक अच्छी चीज़ उसने डाली। हर इंसान को देखना पड़ता है कि वो, अ, खास तौर पर जब आप डाल रहे हैं तो आप पहले इंडस्ट्री को समझें, अपने कस्टमर को समझें, तो वो आप सही अंदाज में खेल पाएंगे। उसने काफ़ी अच्छी चीज़ डाली हुई है। तो मैं अभी ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ आइडियाज़ भी अच्छे अच्छे से। एसईओ आसान काम नहीं होती, जो लोग समझते हैं आसान है वो गलत ही समझ रहे हैं बेचारे। अच्छा, तो काफ़ी सारी चीज़ें हमने देखी हैं, लेकिन सिर्फ आइडिया लेना है, हमने लेना था, तो मैं अपने मुताबिक कुछ डाल देता हूँ। हमने हमारा मेन मकसद है टाइटल कुछ अट्रैक्टिव सा हो जाए, ठीक है। इसके अलावा हम इमोजीज का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन अब अगर मैं कुछ डालता हूँ best sports watch for man, मैं सिर्फ अपनी तरफ से ऐसे डाल रहा हूँ।
लेकिन मैं अपना सेकेंडरी कीवर्ड डालना पसंद करूँगा। कोई सेकेंडरी कीवर्ड में बैक पे जाता हूँ वापस। कोई अच्छा कीवर्ड यहाँ पर नहीं मिल रहा, ठीक है। यहाँ पर सियासत ना चलाएं। अनबीटेबल वाटरप्रूफ, मैं इस, इसी के ऊपर रुक जाता हूँ, वरना वो तोशा खाना में जा रहा था, एक तोशा खाने में नहीं जाना हमने। देखिए बस मैं कोशिश कर रहा हूँ कि थोड़ा सा ये अट्रैक्टिव या कंपेलिंग हो जाए, दूसरों से थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए, जो सब लोग यूज़ कर रहे हैं उससे थोड़ा सा हट जाए, अलग हो जाए। बस ये कोशिश है हमारी टाइटल की। हमारा एक मेन कीवर्ड आ गया, उस एक मेन कीवर्ड में वैसे हमने काफ़ी सारी चीज़ डाल दी, लेकिन एक कम अज़ कम आ गया है। तो अब बात यहाँ पर आ जाती है डिस्क्रिप्शन की। अब डिस्क्रिप्शन तो ज़ाहिर सी बात है कोई ख़ास इसका, इस प्रोडक्ट का नॉलेज है नहीं, अब नॉलेज होगा तो ही हम डिस्क्रिप्शन लिख पाएंगे, लेकिन हम जीनियस बंदे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, तो हम किसी और की कॉपी कर लेंगे, समझ रहे हैं ना। हम किसी प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन ही उठा लेते हैं अगर उस भाई ने दी हुई हो तो, लेकिन डिस्क्रिप्शन ने कोई अच्छी दी नहीं हुई। खैर हमें खुद ही कुछ करना पड़ेगा। या फिर।
ये मैं आपको बता रहा हूँ कि, अ, क्योंकि अगर मैं रिसर्च करने बैठा कि इसका क्या टाइटल है तो ये टाइम हमारा काफ़ी ज़्यादा ले जाएगा। लेकिन आपने कम अज़ कम भी 200 से 250 वर्ड करेक्टर का आपने कम अज़ कम डिस्क्रिप्शन लिखनी है आपने। ये अभी वैसे 78 हुई है, हम थोड़ी सी और सोचें तो और भी बन सकती है, लेकिन, अ, इसकी फीचर्स और बेनिफिट्स को डाल के मैं बना सकता हूँ। लेकिन, अ, इससे क्या होगा कि टाइम हमारा वेस्ट होगा। लेकिन मैं आपको बस ये कहना चाह रहा हूँ कि इसकी कम अज़ कम भी दो ढाई सौ वर्ड की आप डिस्क्रिप्शन लाजमी लिखें और कोशिश करें आपका जो कीवर्ड है वो एक या दो बार आपके डिस्क्रिप्शन में आ जाए, प्लस उसके जो सपोर्टिंग कीवर्ड्स हैं वो भी आ जाए। तो मैं इसमें एक दो ये लफ्ज़ भी डाला जा सकता है, waterproof, shock resist and unbreakable. अच्छा, एक चीज़ यहाँ पर ध्यान रखें कि जो पहली दो लाइनें होती है ना हमारी, वो, अ, सर्च में भी शो हो रही होती है, ख़ास तौर पे वेब डेस्कटॉप सर्च करना, ठीक है। तो पहली दो लाइनें काफ़ी अहम होती हैं। इसके अंदर आप कोशिश करें कि आपका सब, आपका जो मेन कीवर्ड है वो भी आ जाए, एक आध बार, एक बार तो कम से कम आ ही जाए, ठीक है। और ओवरऑल डिस्क्रिप्शन में दो बार कम से कम आ जाए, तीन बार भी हो जाए तो बहुत है, इससे ज़्यादा बार जानबूझ के नहीं डालना। अच्छा, अब ये हमारी डिस्क्रिप्शन हो गई, हमारा टाइटल हो गया, इसको हमने जितना कम, अ, मतलब अट्रैक्टिव या कंपेलिंग बना सकते बनाया हमने। हमने अपनी डिस्क्रिप्शन लिखी, अपने कीवर्ड डाला उसमें। उसके बाद हम अपना कस्टम थंबनेल डालना था हमने, लेकिन क्योंकि हमारे टू स्टेप वेरिफिकेशन नहीं है और हमारा पेज बिल्कुल नया है, इसलिए हमें वो अलाउ नहीं कर रहा। उसके बाद बेस्ट है कि अगर आप प्लेलिस्ट बना सकें, क्योंकि अब जाहिर सी बात है अगर मेरा ब्रांड एक बात है या मैं किसी और के लिए कर रहा हूँ तो उसके पास एक से ज़्यादा वेब, अ, वीडियोज़ होंगी मुख्तलिफ वॉचेस की, तो मैं उसकी पूरी प्लेलिस्ट बना सकता हूँ। प्लेलिस्ट कैसे बनाते हैं, यहाँ से भी आप इजीली बना सकते हैं, क्रिएट प्लेलिस्ट, और आपकी प्लेलिस्ट बन जाएगी। मिसाल के तौर पर मैंने कहा स्पोर्ट, स्पोर्ट्स वॉचेस, 2023 और मैंने क्रिएट कर दी। अभी प्लेलिस्ट बन गई, इस प्लेलिस्ट में मैंने ऐड भी कर देता हूँ। अब ये मेरी वीडियो प्लेलिस्ट में भी ऐड हो गई। उसके बाद यहाँ पर मैंने नो सेलेक्ट किया हुआ है, वो किड्स वाला जो ऑप्शन है, तो नो सही है। उसके बाद शो मोर पे क्लिक करूँगा मैं। उसके बाद मुझे यहाँ शो मोर पे कुछ ऑप्शन मिलेंगे। तो पेड प्रमोशन हमारी नहीं है, ये पेड प्रमोशन ऐसे कि अगर कोई आपको पे करता है इन्फ्लुएंसर के लिए तो आप इसको सिलेक्ट कर सकते हैं और बता सकते हैं देखने वालों को कि ये जो वीडियो जो भी हम डाल रहे हैं वो पेड प्रमोशन है, ठीक है। तो इसकी हमें डालने की जरूरत नहीं है। ऑटोमेटिक चैप्टर्स वैसे ज़रूरत तो नहीं है क्योंकि शॉर्ट वीडियो है, लेकिन ऑन रहे कोई मसला नहीं है। अच्छा, प्लेसेस का ऑप्शन पूछ रहे हैं हमसे, अलाउ ऑटोमेटिक प्लेसेस, यानी कि आपकी जो प्लेस है इसकी ऑफिस लोकेशन समझ लें या वेयर हाउस लोकेशन समझ लें, जैसे हम फेसबुक वगैरह पे लगाते हैं, उसकी लोकेशन को ये ऑटोमेटिक डालेगा। जिसको हैश टैग या कुछ हमने यूज़ किया है उसको वो ऑटोमेटिक ऊपर डाल देगा। जैसे मैंने ये hashtag sports watch for man, अगर ये कुछ थोड़ी सी सही चली तो इसी हैश टैग को टाइटल के टॉप पे दिखाना स्टार्ट कर देगा। हाँ, लिंक जाहिर सी बात है डालना ज़रूरी था कि आप, अब जाहिर सी बात है आप प्रोडक्ट डाल रहे हैं अपना, तो जाहिर सी बात है आपका जो मेन गोल है वो तो ये है ना कि सेल हो, तो आप यहाँ पर डालें बाय जो भी आपके प्रोडक्ट का नाम है, ठीक है, और बाय वॉच या जो भी आप डालना चाहें, उसके बाद अपना लिंक डाल सकते हैं। मिसाल के तौर पर मैं इसका लिंक भी मुझे पता है वैसे। अच्छा, ये कॉपीराइट शो हो रहा है क्योंकि ये वीडियो मेरे दूसरे <laughs> चैनल पे डली हुई है पहले ही, लेकिन हम इसको रिमूव कर लेंगे, वो चैनल भी हमारा है, ये भी हमारा है। अच्छा, वैसे मैं इस पर डाल सकता हूँ तो मैं डाल देता हूँ वेबसाइट भी, जब हो ही रहा है तो कोई बात नहीं। अच्छा, अब यहाँ पर एक चीज़ देखें, ये आपको रेड स्क्रीन रेड नजर आ रही है, इसकी वजह ये देखें यहाँ पर वो बोल रहे हैं कि कोई भी क्लिकेबल लिंक, एक्सटर्नल लिंक आप बगैर वेरिफिकेशन के नहीं डाल सकते, यानी कि आपकी जब टू स्टेप वेरिफिकेशन हो जाएगी उसके बाद आप ये लिंक डाल सकेंगे। तो फिलहाल मैं इसको रिमूव करता हूँ, आप लोग इजीली डाल पाएंगे टू स्टेप वेरिफिकेशन के बाद। टू स्टेप वेरिफिकेशन मैंने खुद इसकी नहीं करवाई क्योंकि एक टेस्टिंग चैनल है, कोई ओरिजिनल चैनल नहीं है जिस पे मैं टू स्टेप वेरिफिकेशन करवाऊँ। तो मैं वापस शो मोर पे आ जाता हूँ। लिंक आप यहाँ पर इजीली डाल सकते हैं और सैकड़ों की तादाद में मैंने अपने और वीडियोस पे डले डले हुए हैं, इसमें सिर्फ टू स्टेप वेरिफिकेशन की वजह से नहीं डाल पा रहे। उसके बाद जो टैग है, ये अच्छा होता है डालना, बहुत अच्छी चीज़ है, डालेंगे तो बेस्ट है, लेकिन ये इसको आप बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट या वो ना समझें कि बहुत ज़रूरी है एसईओ के लिए। पहले कभी होता था लेकिन अब नहीं होता ये इतना ज़रूरी।
लेकिन मैं फिर भी जो असूल होता है हमारा टैग डालने का, वो ये होता है कि जो हमारा मेन कीवर्ड है उसको हम टैग में डालें, ठीक है। Best sports watch for man, ये हमारा कीवर्ड है, इसको मैं पहले बेस्ट में डाल देता हूँ। पहला पहला टैग हमारा यही होगा जो हमारा मेन कीवर्ड है। उसके बाद मैं इसको दोनों कंप्लीट डालता हूँ 2023 के साथ। मैं ज़्यादा टैग नहीं डालूंगा, बस जितने मैं डाल सकता हूँ अभी फ़िलहाल, ताकि टाइम हमारा कम से कम ज़ाया हो, कम से कम ज़्यादा सर्व हो, ठीक है। ज़ाया तो नहीं हो रहा, सीखने को कुछ मिले तो ज़ाया नहीं होता काम टाइम हमारा। स्पोर्ट्स वॉच, खाली स्पोर्ट्स वॉच यानी कि बगैर इसके साथ, बगैर स्पेस के, ताकि वो किसी अंदाज में भी सर्च करे हमारी सर्च आज के। और इस टैग का मेन मकसद एल्गोरिथम को भी सिग्नल देना है कि हमारी वीडियो क्या है। ठीक है, अब ये मैंने 4-5 कुछ टैग डाले, 500 हम डाल सकते हैं, 500 कैरेक्टर तक, तो आप इससे ज़्यादा भी इजीली डाल सकते हैं, जैसे वाटर और जो भी आपको टैग मिलते हैं, क्योंकि आपने पूरी लिस्ट बनानी है टैग की जब आप कीवर्ड रिसर्च कर रहे होंगे। हमारे पास टाइम की कमी की वजह से हमने कीवर्ड रिसर्च भी कुछ खास नहीं की। तो यहाँ पर जो हमारी वीडियो की लैंग्वेज वो पूछ रहा है, तो हमने जैसे बात इसकी कोई लैंग्वेज नहीं है तो हम नॉट एप्लीकेबल बोल देते हैं। कैप्शन सर्टिफिकेट हमने किसी को नहीं देना और ना ही है। रिकॉर्डिंग डेट वैसे इसमें लोग अलाउ नहीं, डालने की जरूरत नहीं है। अच्छा, मैं यहाँ पर अगर डालना चाहूँ, मैं जानबूझ के यूनाइटेड स्टेट डाल देता हूँ। आप कोई कंट्री डाल भी सकते हैं और चाहें तो ना डालें, डालना चाहें डाल दें, ना डालना चाहें तो ना डालें। अच्छा, इसका क्या होगा कि एक तो ये जैसे हम वहाँ पर फेसबुक वगैरह पे पिन करते हैं वैसे एक चेक इन हो गई, ठीक है। अगर ये लोकेशन आपने डाल दी है तो टाइटल में आपके टॉप पे यही लोकेशन शो होगी जो आपने डाली हुई है। और अगर यहाँ पर कुछ नहीं होगा तो फिर आपके हैश टैग प्लेसेस के तौर पर शो हो सकते हैं टॉप के ऊपर। तो अगर आप चाहते हैं कि आपके हैश टैग टॉप पे शो हो तो फिर आपने लोकेशन नहीं डालनी यहाँ पर। बाकी सारी सेटिंग हम ऐसे ही रहने देते हैं। पीपल एंड ब्लॉग सिलेक्ट है वैसे यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर कोई ख़ास चीज़ इसमें नहीं है कि मैं सिलेक्ट करूँ। How to and lifestyle भी बन सकता है, लाइफस्टाइल के अंदर ही आता है ये चीज़ें, लेकिन मैं इसको पीपल एंड ब्लॉग ही रहने देता हूँ। अच्छा, ये यहाँ तक आपकी एसईओ कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद एसईओ का एक हिस्सा कंप्लीट हो जाएगा। अच्छा, यहाँ इसके बाद हमारे पास आती है वीडियो एलिमेंट्स, जैसे मैंने आपको एंड स्क्रीन और कार्ड। अब यहाँ पर सवाल ये आता है कि एंड स्क्रीन डालने के लिए हमारे पास पहले कोई वीडियो ऑलरेडी हो, जबकि ये तो हमारी वीडियो ही पहली है, ठीक है, इससे पहले कोई वीडियो ही नहीं है हमारे पास, तो हम इसमें तो एंड स्क्रीन डाल ही नहीं सकते। लेकिन अगर आप डालना चाहें तो आप उसको सिलेक्ट करें। उसके बाद एलिमेंट में आप वीडियो भी डाल सकते हैं, प्लेलिस्ट भी डाल सकते हैं, सब्सक्राइब का बटन भी डाल सकते हैं और चैनल भी डाल सकते हैं। और बाद में आप लिंक वेरीफाई कर लें तो लिंक भी डाल सकते हैं।
साथ में आप अपनी पहले से किसी भी मौजूदगी जिसके जिस पर आपने पहले स्क्रीन सेटअप किया हुआ है एंड स्क्रीन, तो आप वहाँ से डायरेक्ट एक क्लिक से इंपोर्ट भी कर पाएंगे। एंड स्क्रीन डालना बहुत ज़रूरी होती है इंगेजमेंट के आगे। अभी आपको जब एल्गोरिथम की हम बात करेंगे, टिप्स देखेंगे, उसको समझ में आएगी। ऐड टू सॉरी कार्ड भी हम डाल सकते हैं, लेकिन हमारे पास कोई वीडियो नहीं है कि हम डाल सकें। इसमें भी हम वीडियो, प्लेलिस्ट, चैनल, ये चारों चीज़ें डाल सकते हैं। इसमें सब्सक्राइब का बटन नहीं डलता क्योंकि कार्ड जो होता है एक छोटा सा आई नुमा का आइकॉन सा शो होता है वेब वीडियो जब आप चला रहे हो, तो वो बस एक किस्म का रिमाइंडर के तौर पे, कॉल टू एक्शन के तौर पे काम करता है। ये दोनों चीज़ें आपने लाजमी डालनी है। यानी कि अगर आप किसी क्लाइंट के लिए कर रहे हैं, उसका सबटाइटल का भी ऑप्शन आपके पास है, सबटाइटल की फाइल डाल सकते हैं, तो सबटाइटल भी अपलोड लाजमी कर दें, ये बेस्ट है एसईओ के लिए ये भी। उसके बाद नेक्स्ट की तरफ जाएं, यहाँ पर हमें जो है ना कॉपीराइट का ऑप्शन शो हो रहा है कि इस, इस वीडियो का कॉपीराइट है, लेकिन ये शायद एक छोटा सा हिस्सा वो भी है जो है ना म्यूजिक के ऊपर किसी का कॉपीराइट है, तो हम म्यूजिक को म्यूट कर देते हैं, ठीक है। और ये जो म्यूजिक हमारे म्यूट हो जाएगा तो हमारी हमने सिर्फ चेकिंग के लिए करना है, कोई मसला नहीं है इतना। अच्छा, अब इसने वीडियो को एडिटिंग करना स्टार्ट कर दिया है कि अब ये जो हमने म्यूट किया है सॉन्ग को, ये उसको म्यूट अच्छे से प्रोग्रेस करके इसको रिमूव कर देगा सॉन्ग। उसके बाद हमारी वीडियो जो है हम पब्लिश कर पाएंगे। तो रिटर्न टू अपलोड पे आता हूँ। अब ये हमारी ये एडिटिंग होती रहेगी, उसके बाद ये अब पब्लिश करेंगे जब हम, जब ये एडिटिंग प्रोसेस हो जाएगा उसके बाद ये पब्लिश हो जाएगी। जब हम आखिरी जो ऑप्शन हमारा विजिबिलिटी का है उसमें हम देखते हैं कि हमारी विजिबिलिटी क्या होगी, प्राइवेट, अनलिस्टेड या पब्लिक। पब्लिक हम कर देते हैं और उसके बाद हम स्केड्यूल भी लगा सकते हैं आने वाले वक्त के लिए, यानी कि आपने कल के लिए स्केड्यूल लगाना है तो आप आज मिसाल के तौर पर सत्रह तारीख है, कल का कोई भी टाइम या इससे आगे का टाइम आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो भी टाइम रखेंगे आप वो इजीली हो जाएगी। साथ में इस प्रीमियर के ऑप्शन को आप याद रखें, हम आगे जाके ये इंस्टेंट प्रीमियर को समझेंगे और इसके बहुत अच्छे फायदे हैं, वो हम आगे जाके डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो के। अच्छा, यहाँ तक हमारी वीडियो का जो एक ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन है, यानी कि ऑन वीडियो ऑप्टिमाइजेशन है, वो कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद भी कुछ हिस्से होते हैं जो हमें करने होते हैं, वो हम आगे अपने एल्गोरिथम वाले सेक्शन में कवर करेंगे इंशाल्लाह। तो अब मैं इसको पब्लिश करता हूँ, लेकिन ये पब्लिश उस वक्त होगी जब हमारी वहाँ से वो जो कॉपीराइट को क्लियर कर देगा, जो म्यूजिक है वो अनम्यूट हो जाएगा, जब सॉरी म्यूट हो जाएगा, फिर ये हमारी पब्लिश हो जाएगी। अगर ये म्यूट हो चुका है तो फिर ये हमारी पब्लिश इसी वक्त हो जाएगी और ये पब्लिश हो चुकी है। यहाँ पर चेकिंग चल रही है जो हमारी कॉपीराइट का मसला था। अभी हमारी वीडियो पब्लिश है। इसके अंदर कस्टम थंबनेल बहुत ही ज़्यादा अहम किरदार अदा करता है और आपने लाजमी तौर पे कस्टम थंबनेल डालना है, ठीक है। ये हमारी वीडियो की पहली टाइप थी जो हमने यहाँ पर की है, ठीक है। अगर यहाँ पर कोई चीज़ समझ नहीं आई आपको तो मुझसे आप अभी पूछ लें, उसके बाद मैं दूसरी, तीसरी और चौथी टाइप बताता हूँ, फिर हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ जाते हैं। ठीक है, अगर आपका कोई भी सवाल नहीं है तो लेकिन दूसरी जो पोस्ट है वो लाइव का ऑप्शन है हमारा, कि हम लाइव स्ट्रीम कर सकते हैं अपनी यूट्यूब के चैनल पर, ठीक है, और बड़ी ही आसानी के साथ कर सकते हैं करने को। लेकिन यहाँ पर अगर हम लाइव स्ट्रीम करते हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या ऑप्शन आपको रिसीव होगा। पहली चीज़, रिक्वेस्ट एक्सेस आपको भेजना पड़ेगा जब आपका चैनल नया होगा। ये 24 आवर्स ले सकता है रिक्वेस्ट को कबूल करने का। उसके बाद इसकी कहीं कहीं पर ना कुछ और ये वेरिफिकेशन मांगने लग गया मुझसे तो, क्योंकि <laughs> मेरा चैनल बिल्कुल नया है, तो वेरिफिके-, वेरिफिकेशन टू स्टेप वेरिफिकेशन और कहीं कहीं इसकी लिमिट जो है वो हज़ार सब्सक्राइबर की रिक्वायरमेंट मांगता है कि आपके हज़ार सब्सक्राइबर एटलीस्ट हों लाइव स्ट्रीम करने के लिए। ये रिक्वायरमेंट फेसबुक के ऊपर नहीं है, आप बगैर लाइव, बगैर सब्सक्राइबर के भी या फॉलोअर्स के भी लाइव जा सकते हैं। लेकिन अक्सर इसके लिए आपको या तो मोबाइल के जरिए लाइव जाएं, बड़े आसानी से चले जाएंगे बगैर किसी सॉफ्टवेयर के, वरना यहाँ पर आपको सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होगी जो लाइव स्ट्रीम को आपको हैंडल करेगा। वो फ्री सॉफ्टवेयर OBS भी हो सकता है या कोई और, अ, पेड सॉफ्टवेयर जैसे स्ट्रीम यार्ड वगैरह भी हो सकते हैं। वो आपकी अपनी मर्जी पर, अ, जो है ना बात करती है, जो भी आपको सही लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। अच्छा, इसके बाद जो तीसरी, अ, टाइप है वो है शॉर्ट्स की वीडियो, यूट्यूब शॉर्ट्स की। वहाँ पर बाकायदा आपको मोबाइल के ऊपर तो बाकायदा ऑप्शन मिलता है यूट्यूब शॉर्ट्स का, आप रिकॉर्ड करके भी डाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर आपकी वीडियो एक मिनट से कम होगी तो वो ऑटोमेटिक शॉर्ट में शामिल हो जाएगी। अगर एक मिनट से ज़्यादा की होगी तो वो एक नॉर्मल वीडियो के तौर पर, अ, पब्लिश होगी यूट्यूब के ऊपर, फिर बेशक वो फुल स्क्रीन, सॉरी ये पोर्ट्रेट फॉर्मेट में ही क्यों ना हो। एक मिनट से नीचे है तो वो शॉर्ट में शामिल होगी, एक मिनट से ऊपर है तो वो नॉर्मल वीडियो में शामिल होगी। ये तीसरी टाइप थी। इसके बाद कम्युनिटी पोस्ट एक और टाइप आती है, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। मैं यहाँ चैनल खोलता हूँ अपना पहले।
क्योंकि हमारी ये देख रहे हैं, अ, हमारी थी सैंतीस सेकंड की, तो ये ऑटोमेटिक शॉर्ट्स में जा चुकी है, ठीक है। शॉर्ट वीडियो में ये खुद शामिल हो गई है जानबूझकर बेचारी। जब हम वीडियो अपलोड करेंगे तो हमें एक और वीडियो का सेक्शन भी ओपन हो जाएगा, ये प्लेलिस्ट में भी शामिल होगी हमारी और स्पोर्ट्स में भी शामिल होगी है। उसके बाद हमारे चैनल अगर होते तो वो, उसके बाद अबाउट का सेक्शन। तो इसके साथ ही हमें एक और टैब मिलता है, अ, जब हमारे हज़ार सब्सक्राइबर से नीचे हों तो वो हमें डिस्कशन का टैब देता है, अ, लेकिन आजकल डिस्कशन का टैब उन्होंने ख़त्म कर दिया और कम्युनिटी का टैब ही दे रहा है, बेशक आपके जितने भी सब्सक्राइबर हैं। वरना पहले हज़ार सब्सक्राइबर से कम वाले को कम्युनिटी का टैब नहीं मिलता था, सिर्फ डिस्कशन का टैब मिलता था, वो एक हल्के फुल्के डिस्कशन कर सकता था। लेकिन कम्युनिटी के अंदर वो बाकायदा पिक्चर्स भी अपलोड कर सकता है, टेक्स्ट यूज़ कर सकता है, एक छोटी मोटी वीडियो डाल सकता है, गिफ्ट वीडियो अपलोड, गिफ्ट अपलोड कर सकता है। जो कम्युनिटी का मेन मकसद होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। मिसाल के तौर पर अब देखिए यहाँ पर वीडियो का सेक्शन है, शॉर्ट्स का है, लाइव होगी तो लाइव का सेक्शन में चल जाएगा, प्लेलिस्ट का सेक्शन है, कम्युनिटी का सेक्शन है। ये है कम्युनिटी जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। इसकी जो मेन मकसद है वो इंगेजमेंट है आपके कस्टमर, आप, आपके जो फॉलोअर्स हैं, सब्सक्राइबर हैं उनके साथ। आप सिंपल टेक्स्ट पोस्ट भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आप लिंक डाल सकते हैं, आप इसमें पिक्चर्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे ये डाली हुई है मैंने, देख लें, ठीक है। इसके अलावा गिफ्ट वगैरह भी अपलोड कर सकते हैं। तो ये एक टाइप है जो इंगेजमेंट के लिए बेस्ट है। नहीं, आप किसी भी किस्म का टैग लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपकी वीडियो एक मिनट से कम है तो वो ऑटोमेटिक खुद ही शॉर्ट में चली जाएगी। और ये अभी आपके सामने लाइव हुआ है, हमने किसी भी किस्म का टैग नहीं डाला इसमें। देखिए यहाँ पर किसी भी किस्म का हमारा ना टाइटल में हैश टैग शॉर्ट डाली है मैंने लफ्ज़, और ना ही मैंने, अ, डिस्क्रिप्शन में डाला है। ये ऑटोमेटिक खुद शॉर्ट्स में जा चुकी है। तो इसका मेन मकसद ये है कि यूट्यूब की जो एक मिनट से कम वीडियो होगी वो ऑटोमेटिक खुद शॉर्ट्स में शामिल हो जाएगी, बेशक उसका फॉर्मेट टिकटॉक का हो या ना हो, यानी कि पोर्ट्रेट हो या ना हो, एक मिनट वाली हर वीडियो शॉर्ट्स में डाल देगा यूट्यूब ऑटोमेटिकली, ठीक है। तो ये हमारी चार टाइप की किस्में थी। कम्युनिटी पोस्ट अगर आपको मिलती है कम सब्सक्राइबर पे तो बेस्ट है, नहीं मिलती तो हज़ार सब्सक्राइबर के बाद आपको लाजमी तौर पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा। दस हज़ार सब्सक्राइबर पे आपको बाकायदा, अ, ई कॉमर्स का ऑप्शन मिल जाता है, वहाँ पर आप अपनी स्टोर को यूट्यूब के साथ अटैच कर सकते हैं। ये फीचर्स बहुत कम लोगों को पता है यूट्यूब का कि आप अपने स्टोर को भी यूट्यूब के साथ अटैच कर सकते हैं, खास तौर पे पीओडी स्टोर को, जिसे हम प्रिंट ऑन डिमांड स्टोर कहते हैं। तो आप एक अच्छी अर्निंग वहाँ से कर सकते हैं अगर आपके दस हज़ार सब्सक्राइबर से ज़्यादा हैं तो। लेकिन वो सिर्फ खास खास, अ, टाइप के पेजों के लिए, चैनल के लिए बेस्ट होता है। तो वो एक अलग लेवल की टाइप चीज़ की टाइप है, वो एसईओ में इस किस्म की चीज़ों में नहीं आती। ये, लेकिन जो मैंने चार चीज़ बताई ना आपको, ये नॉर्मली हर चैनल को मिल जाता है।
ठीक है, अब मैंने आपको बाकायदा अपलोड करके भी दिखा दिया है क्योंकि आपके असाइनमेंट में ये काफ़ी काफ़ी सारा काम होगा, इसलिए मैंने आपको बाकायदा दिखा दिया है। तो अब हम इन टाइप्स के बाद अपने एल्गोरिथम की तरफ जाने वाले हैं। अगर कोई सवाल है तो आप पूछ लें, वरना फिर हम एल्गोरिथम में टॉपिक को स्टार्ट कर देंगे, तो फिर उसी से रिलेटेड सवाल जवाब किए जाएंगे। ठीक है, कोई सवाल नहीं है आपका, तो हम अपने एल्गोरिथम वाले सेक्शन में जाने वाले हैं। समझो मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। अच्छा देखिए, हम पिछले लेसन में हमने बात कर ली थी एसईओ की, और डिटेल में तकरीबन पूरा लेसन ही एसईओ के ऊपर मैंने रखा था, क्योंकि वो एक काफ़ी अहम टॉपिक है। लेकिन उसके साथ आपको ये चीज़ें भी, एल्गोरिथम का भी पता होना चाहिए, इसके एक से ज़्यादा एल्गोरिथम है, वो कैसे काम करते हैं, और उसके बाद कौन सी टिप्स हैं जो आपको हेल्प करेंगी ग्रो करने में एसईओ के साथ साथ। तो अब हम वन बाय वन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे मैं आपको पहले बताता रहा हूँ, इन सबका ही गोल एक ही है, अपनी रेवेन्यू को बढ़ाना। तो इस गोल को आप हर हाल में अपने दिमाग में डाल लें, बेशक आप एडवर्टाइजिंग करें, बेशक आप मार्केटिंग करें, अगर आप इनके गोल में मदद करेंगे तो ये आपको प्रमोट करेगा। तो अब पहली चीज़ है, यूट्यूब का एल्गोरिथम असल में क्या है। तो जो यूट्यूब का एल्गोरिथम है वो एक रिकमेंडेशन सिस्टम है जिसकी बुनियाद पर वो डिसाइड करता है कि किस इंसान को कौन सी वीडियो दिखानी है, बेशक वो सर्च में हो, होम पेज पे हो, सजेशंस में हो या किसी भी जगह पर हो, एक्सप्लोर टैब में हो, ट्रेंडिंग टैब में हो, कुछ भी हो, वो कौन सी वीडियो किसे दिखेगी वो उसके रिकमेंडेशन सिस्टम डिसाइड करता है। और ये एक से ज़्यादा रिकमेंडेशन सिस्टम है, वो उसे हम एल्गोरिथम कहते हैं यूट्यूब का। यूट्यूब के एल्गोरिथम को हम डिसाइड आगे जाने से पहले आपको मैं कुछ इसकी हिस्ट्री बताना चाहूँगा यूट्यूब की, कि इसने कैसे कैसे जो है ना एल्गोरिथम को चेंज किया, पहले क्या काम करता था और अब क्या काम करता है, उसने कैसे काम करना छोड़ा, क्यों छोड़ा। तो हम एक शॉर्ट शॉर्ट सी डिटेल में ये डिस्कस करेंगे, उसके बाद हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ेंगे। तो सबसे पहली चीज़, 2005 में और से लेकर 2011 तक जो मेन प्रायोरिटी थी यूट्यूब की वो थी optimising for clicks and views. वो ऐसी वीडियोस को रैंक कर रहा था, ठीक है, जिसके ज़्यादा व्यूज़ या क्लिक मिल रहे थे, ठीक है, जिसको जितने ज़्यादा क्लिक मिल रहे हैं, जितने ज़्यादा व्यूज़ मिल रहे हैं, वो उन वीडियोस को रैंक करता था। इससे जो है ना एक बीमारी ने पैदाइश हुई बीमारी की, उसे कहते थे हम क्लिक बेट।
क्लिक बेट थंबनेल्स और क्लिक बेट टाइटल्स लोगों ने डालना स्टार्ट किए अपनी वीडियोस को रैंक करने के लिए, क्योंकि जो क्लिक बेट होते थे थंबनेल वो ऐसे होते थे कि लोग उसके ऊपर क्लिक कर देते थे क्योंकि उसमें झूठ ज़्यादा मिक्स किया जाता था। तो अब वो लोगों ने क्लिक कर दिया, बेशक अंदर जो मटेरियल है वो कुछ और होता था, ऊपर सामने कुछ और दिख रहा होता था। लोगों ने क्लिक कर दिया, अंदर गए, उन्हें पता चला ये तो कंटेंट ही कुछ और है और ये झूठ बोल रहा है, वो वापस चले गए। लेकिन यूट्यूब ने उसे क्लिक मान लिया। अब उस क्लिक मान लिया, व्यूज़ मान लिया। अब इस क्लिक और व्यूज़ की बुनियाद पे वो रैंक कर रहा है। अभी उससे फर्क नहीं पड़ता कि कंटेंट सही था या खराब था। ये उसका एक ऑप्टिमाइजिंग सिस्टम था 2005 से लेकर 2011 तक, जो उसे बाद में समझ में आई। उसे उसने प्रो <clears throat> जो है ना उसको समझ में जो आई ना बात कि उसने देखा कि यार ये मिसलीड जो है ना वर्ड्स और टाइटल यूज कर रहे हैं, जिससे इनकी इंगेजमेंट गिर रही है और जो लोग हैं वो यूट्यूब के ऊपर ज़्यादा देर तक नहीं रुक रहे, क्योंकि जाहिर सी बात है उन्हें जो चीज़ वो ढूंढ रहे थे उस पर जिसने वो चीज़ को देखने के लिए उन्हें क्लिक किया, अंदर जाके कोई और चीज़ निकली तो वो यूट्यूब के ऊपर ज़्यादा देर नहीं रुक रहे, तो इसका मतलब है कुछ ना कुछ गड़बड़ है। फिर उन्हें समझ में आई कि ये जो है ना धोखेबाजी वाले काम हो रहे हैं, क्लिक बेट थंबनेल्स यूज़ हो रहे हैं, टाइटल्स यूज़ हो रहे हैं, और इसके अलावा कुछ और डिफरेंट ट्रिक्स थी जिससे वो ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ ले लेते थे, फेक व्यूज़, ठीक है, और उसके बाद खासतौर पे बोट्स के ज़रिए व्यूज़ ले लिए। अब क्योंकि व्यूज़ ज़्यादा मिल गए तो यूट्यूब ने उसे रैंक कर दिया, तो इसलिए उन्हें इस चीज़ की समझ में आई, उन्होंने 2011 में उसको चेंज किया अपने एल्गोरिथम को। लेकिन ये अभी भी क्लिक बेट काफ़ी हद तक चलता है, लेकिन अब बहुत ज़्यादा कम हो गया। अभी भी चलता है लेकिन बहुत कम हो गया। इसे समझ एक ब्लैक ब्लैक हैट टेक्निक में शामिल हो गया कि कुछ लोग अभी इसको ट्राई करते हैं और कभी कभार वो कामयाब भी हो जाते हैं, खास तौर पर स्पेशल इवेंट्स के मौक़ों पर, जैसे पाकिस्तान में पीएसएल या कोई वर्ल्ड कप, खास तौर पर अब फीफा वाला जो चल रहा है वर्ल्ड कप वैसा, तो इस अंदाज को वो थोड़े से खेलते थे और क्लिक और व्यूज़ ले लेते थे। ये अभी भी काफ़ी चलता है, इसका मतलब ये अभी मुकम्मल तौर पे ख़त्म नहीं कर पाया यूट्यूब। अच्छा, अब 2022 के अंदर, उन 12 के अंदर उन्होंने सॉरी एक नया सिस्टम निकाला एल्गोरिथम, वो था optimising for watch time. YouTube ने देखा कि भाई सिर्फ क्लिक और व्यू से काम नहीं चलेगा, हम देखेंगे कि वीडियो के ऊपर कितना वॉच टाइम आ रहा है, जिसका वॉच टाइम और टाइम स्पेंड अच्छा है उस वीडियो को हमने रैंक करना है। सिर्फ क्लिक और व्यूज़ को हम देखेंगे, बेशक तुम्हारे 1 लाख के व्यूज़ है, लेकिन अगर तेरा वॉच टाइम खराब है तो हम तुझे रैंक नहीं करेंगे। ये उसने ऑप्टिमाइजिंग फॉर वॉच टाइम किया, ठीक है। लेकिन हर चीज़ में जब कोई नया असूल बनता है तो वहाँ पर टूटने वाली चीज़ें भी बन जाती है। इस चीज़ को वो ज़्यादा देर नहीं चला पाया क्योंकि जहाँ पर फेक व्यूज़ आ सकते हैं वहाँ पर फेक वॉच टाइम भी आ सकता है, ठीक है। और कुछ वीडियोज़ ऐसी हैं जैसे फिल्म है और वो ड्रामे और ये वो वो ज़्यादा वॉच टाइम ले जाते हैं, और जो खास तौर पे सीखने सिखाने वाला एजुकेशनल मटेरियल होता है वो कम वॉच टाइम लेता है। और भी बहुत सारी जो है ना इसमें खामियां थी जिसकी वजह से उन्होंने दोबारा से अपने एल्गोरिथम को चेंज किया। ना पहले उसने सिर्फ व्यूज़ पे रहने दिया, ना क्लिक पे रहने दिया, और ना ही सिर्फ और सिर्फ वॉच टाइम पे रहने दिया। वॉच टाइम से ज़्यादा देर लोग बैठ तो रहे थे, लेकिन उसने अपना फिर भी 2016 के अंदर अपना एल्गोरिथम 2015-16 में उसने एल्गोरिथम को चेंज किया, और उस एल्गोरिथम को जो उसने रखा वो था ऑप्टिमाइजिंग फॉर सेटिस्फिकेशन। सेटिस्फैक्शन बोले, सेटिस्फिकेशन कहते हैं, मुख्तलिफ लहजे हैं, ठीक है। तो इसमें इसमें क्या चीज़ उसने की कि उसने कहा कि हम देखेंगे ना, हम क्लिक को देखेंगे, हम ना वॉच टाइम को देखेंगे, हम देखेंगे कि लोग कितने ज़्यादा सेटिस्फाइड हैं आपके वीडियो से, आपके कंटेंट से। अब सेटिस्फाइड को देखने के लिए उन्होंने मुख्तलिफ जो है ना एल्गोरिथम के सेट बनाए। मिसाल के तौर पर उसने देखा कि वीडियो को 50 मिनट की वीडियो है, 10 मिनट देख रहे हैं, ठीक है जी, इंगेजमेंट तो अच्छी है, 20% इंगेजमेंट रेट है, ठीक है। फिर वो लाइक कर रहा है या डिसलाइक कर रहा है, ठीक है, वो कमेंट कर रहा है या नहीं कर रहा, वो सब्सक्राइब कर रहा है या नहीं कर रहा। और मुख्तलिफ सिस्टम उसने देखा कि लोग कितने ज़्यादा उस कंटेंट से सेटिस्फाइड हैं। साथ में उसने एक एक और चीज़ डाली, वो थी नॉट इंटरेस्टेड का बटन, कि लोग बता सकते थे कि इसकी वीडियो को वो इंटरेस्टेड है या नहीं है। प्लस अब वो फीडबैक का भी सिस्टम डालते हैं कि कुछ वीडियोस पे आप देखें, अगर आपको पता हो कि वो बाकायदा फीडबैक मांगते हैं कि जो वीडियो आपने लास्ट देखी है, लास्ट टाइम देखी है, वो वीडियो अच्छी है या बुरी है, वो मुख्तलिफ रिएक्शन के ज़रिए आपसे बाकायदा वोट करवाता है, ठीक है। तो वो अंदाज़ा लगाता है कि आपको के मुताबिक ये कंटेंट कैसा है, उसके हिसाब से वो फिर रैंक करता है। तो यानी कि अब जो सिस्टम चलता है वो यही है, ऑप्टिमाइजिंग फॉर सेटिस्फिकेशन। उसने ये देखना है कि जो देखने वाला है वो कितने ज़्यादा सेटिस्फाइड है, और मुख्तलिफ सिग्नल उसने बना दिए, सब्सक्राइब जैसे watch time, like, dislike, comments और मुख्तलिफ चीज़ें उसकी हम आगे एल्गोरिथम में टिप्स के सेक्शन में भी डिस्कस करेंगे। तो ये एक, एक नया उन्होंने मुतारिफ हुआ है दो हज़ार पाँच पंद्रह से सोलह के दरमियान, ठीक है। और इसने उसके बाकायदा वाइट पेपर रिलीज़ किए। वाइट पेपर में थोड़ा सा मैकेनिज्म सिखाया जाता है कि हम किस बुनियाद पर ये स्पेसिफिक चीज़ें जो है करने वाले हैं। खासतौर पर अगर आप बिटकॉइन वगैरह इस तरह की वर्चुअल करेंसी को जानते हो तो उनके भी बाकायदा वाइट पेपर रिलीज़ किए जाते हैं हर जब भी जब भी कोई करेंसी आती है तो, ताकि उसका मैकेनिज्म समझा जा सके ब्लॉकचेन का। तो इससे हम इसी तरह इन्होंने भी एक वाइट पेपर रिलीज़ किया दो हज़ार पंद्रह सोलह में, जिसे उसने बताया कि हम deep neural networks for YouTube recommendation जो है ना डाल रहे हैं एआई का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का।
उसका बाकायदा वाइट पेपर उन्होंने डाला जो अभी आपके सामने एक स्ट्रक्चर से मौजूद है। उसने बताया कि हम किस तरह से वीडियोस को रैंक करेंगे, ये किस तरह से हमारा एल्गोरिथम रैंक करेगा, ठीक है। वो उसने कहा कि हम चीज़ें देखेंगे, यूज़र सर्च करने वाली की हिस्ट्री भी देखेंगे और उसका जो सर्च कर रहा है उसका कंटेंट के हिसाब से भी देखेंगे, ठीक है। हमारे पास वीडियोस का एक बहुत बड़ा कॉर्पस है, डेटाबेस है, समझ लें मिलियंस के अंदर। अब एक पर्सन ने सर्च किया तो हमने जाहिर सी बात है वो सारा डेटाबेस नहीं दिखा सकते। हम उस यूज़र की हमने हिस्ट्री देखी, उसके मुख्तलिफ जो इंटरेस्ट, बिहेवियर, सब कुछ हमारे पास डाटा था, हमने वो देखा। उसके बाद हंड्रेड उस मिलियन में से हंड्रेड रिसर्च जो है ना सजेस्ट की, उसको उनमें से चंद को हमने रैंक कर दिया। कुछ को जो सोर्सेस है वो दूसरे कैंडिडेट के सोर्सेज लिए हमने, इंटरेस्ट लिया, बिहेवियर लिया, हिस्ट्री ली, उसकी बुनियाद पे हमने उस हज़ार सौ में से भी चंद को टॉप पे रखा और कुछ को हम नीचे ले गए। उन्होंने एक मुकम्मल स्ट्रक्चर वाज़े किया और एक काफ़ी अच्छा आठ पेपर्स के ऊपर मुश्तमिल एक वाइट पेपर था जो उन्होंने रिलीज़ किया 2016 में। देखिए ऑर्गेनिक ही एसईओ है यूट्यूब के ऊपर ना। अ, एक सवाल पूछा है कि इसमें ऑर्गेनिक या ऑडियंस की कहानी नहीं है सिर्फ आपकी एसईओ पर। नहीं, देखिए मैं आपको बताता हूँ, मैं अभी आपको आगे हम बात करेंगे ना, आप समझ जाएंगे एसईओ ही सिर्फ कुछ नहीं होता, इसका आगे जो मेन सेवेंटी परसेंट जो व्यूज आते हैं वो एसईओ के अलावा आते हैं, ठीक है। सेवन सेवेंटी परसेंट जो व्यूज आते हैं वो एसईओ के अलावा होते हैं, वो हम आगे आगे एल्गोरिथम में जाके देखने वाले हैं। तो ऑर्गेनिक ही होता है, एसईओ भी ऑर्गेनिक है और दूसरे तरीके भी ऑर्गेनिक ही है। तो ये उनका एक वाइट पेपर था जो उन्होंने रिलीज किया, इसकी स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं, वरना हम आगे बढ़ते हैं। तो बस इसका कोई फायदा नहीं होगा आपको, समझ यही है जो मैं आपको बता रहा हूँ कि उन्होंने मुख्तलिफ फैक्टर से देखना था जो हम अभी आगे जाके बात करने वाले हैं। अच्छा, फिर भी अगर आपको कोई सवाल है यहाँ पर, यहाँ तक, तो आप मुझसे पूछ लें, अगर नहीं है तो फिर हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर अगर कोई चीज़ सवाल आप पूछना चाहे तो आराम सुकून से पूछें। ठीक है, कोई सवाल किसी का नहीं है तो सोया मत करो, बता दिया करो। या तो हिस्ट्री जाहिर सी बात उसका मुकम्मल हिस्ट्री उसके पास है, उसको चेक करने की जरूरत नहीं है। जो मेन चीज़ है उसने मुकम्मल हिस्ट्री उसे पता है कि आप गूगल पे क्या सर्च कर रहे हैं, यूट्यूब पे क्या सर्च कर रहे हैं। यूट्यूब के पास, गूगल के पास, एल्गोरिथम के पास सारा डाटा है। और अगर आप न्यू भी हैं तो भी वो आपकी चंद सर्चेस से आपकी हिस्ट्री और आपके इंटरेस्ट को समझ जाएगा।
अच्छा, लेकिन नए नया जो यूज़र होता है, बिल्कुल न्यू यूज़र है, उसकी कोई हिस्ट्री नहीं है, उसके बाद जैसे हमारा बिल्कुल चैनल बिल्कुल न्यू है, उसकी जो रैंकिंग जो चीज़ें होंगी वो थोड़ी सी सर्चेज डिफरेंट होंगी क्योंकि उसकी कोई हिस्ट्री नहीं है, तो मेन फोकस सिर्फ उसके कीवर्ड के ऊपर हिसाब से होगा। तो अब हम बात करने वाले हैं, हाँ, यूट्यूब, इसमें यूट्यूब लिखा था how the YouTube algorithm works, लेकिन टिकटॉक ही लिखा रह गया बेचारा। तो द YouTube algorithm जो होते हैं वो सिलेक्ट करते हैं वीडियोस को दो मुख्तलिफ गोल्स के साथ। पहला गोल कि एक सही वीडियो सिलेक्ट करनी है हर एक व्यूअर के लिए, और उसको हम उसने समझ लो एक किस्म को पुश करना है, दिखाना है, ऐसी वीडियो दिखानी है जो ज़्यादा देर तक वो देखता रहे। एक तो हम सही वीडियो सिलेक्ट करें, फिर वो ज़्यादा देर तक देखने के लिए भी हमने ऐसी वीडियो देनी है कि जिसको वो देखे भी ज़्यादा देर तक और हो भी सही। ये मेन गोल होता है यूट्यूब के एल्गोरिथम का किसी भी चीज़ को, वीडियो को रैंक करने के लिए, बेशक वो सजेशन में रैंक करे या फिर सर्च रिजल्ट में रैंक करे या होम पेज पे रैंक करे, उसका मेन यही गोल होता है कि ज़्यादा देर तक देखे और उसको सही कंटेंट मिले ताकि वो ज़्यादा देर तक देखे और बार बार आए। तो यूट्यूब का जो एल्गोरिथम सिस्टम है वो तीन मुख्तलिफ चीज़ों पे काम करता है, एक पर्सनलाइजेशन, दूसरा परफॉर्मेंस और तीसरा एक्सटर्नल फैक्टर्स। पहला जो पर्सनलाइजेशन है उसके अंदर वो देखेगा कि व्यूवर्स की हिस्ट्री और प्रेफरेंसेस क्या है, ठीक है, ये वो किस तरह के जो कंटेंट क्रिएटर्स हैं उनका वीडियोस देखता रहता है। मिसाल के तौर पर आप अगर मेरे वीडियोस बहुत ज़्यादा देखते हैं यूट्यूब पे, एक मिसाल दे रहा हूँ, तो अब अगर आप फेसबुक को सर्च करेंगे तो वो मेरी वीडियोस को आपको लाजमी सजेस्ट करेगा, क्योंकि उसे पता है कि इस वीडियो, इसकी वीडियोस को ये देखता है, पसंद करता है, कमेंट वगैरह करता है, ये लाइक करता है, शेयर करता है, कुछ भी करता है, तो वो मेरी वीडियोस को आपको दिखाना पसंद करेगा, क्योंकि यहाँ पर आपके चांसेस ज़्यादा हैं कि आप मेरी वीडियोस पे क्लिक भी करें और उसको कंप्लीट भी देखें, अगर वो उस कीवर्ड के ऊपर कोई वीडियो मेरी मौजूद है, ठीक है। ये भी शर्त है, मेरी वीडियो ना हो तो फिर क्या रैंक करेगा बेचारा। दूसरा जो ऑप्शन है वो है परफॉर्मेंस। वो वीडियो को भी देखेगा कि ठीक है इस क्रिएटर की तो है, लेकिन वीडियो की परफॉर्मेंस क्या है, वीडियो की सक्सेस भी हुई है या नहीं हुई, उसके कितने व्यूज़ हैं, कितनी इंगेजमेंट रेट है, क्लिक थ्रू रेट कितना है, वगैरह वगैरह, ठीक है। इसके अलावा फिर वो एक्सटर्नल फैक्टर्स भी देखेगा कि जो ओवरऑल उस टॉपिक की मार्केट है उसमें कितने वीडियोस मौजूद है, ठीक है, उसको भी हिसाब से देखेगा, कंपटीशन देखेगा और मुख्तलिफ इंटरेस्ट देखेगा। उसके बाद आपको एक वीडियो जाके, एक या एक से ज़्यादा वीडियोस आपको पहले पेज पे रिकमेंड करेगा। सर्च की बात कर लें आप, बेशक वो होम पेज की बात कर लें, तो ये तीनों चीज़ों को वो ध्यान में रखेगा। इसके बाद यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है, मैंने जैसे कहा कि ये तीन मुख्तलिफ अंदाज में काम करता है। तीन मुख्तलिफ एल्गोरिथम है, एक होम पेज के लिए, दूसरा सर्च पेज के लिए, ठीक है, सर्च जब हम करते हैं कोई, और तीसरा सजेशन के अंदर। सजेशन जब आप वीडियो देख रहे होते हैं तो जो आपको साइड पे नजर आती है कि कौन सी वीडियो आपने नेक्स्ट देखनी है, वो एक सजेशन का एक सिलसिला होता है जो वो एल्गोरिथम अलग-अलग अंदाज में काम करता है। तो पहला हम बात करने वाले हैं होम का पेज का एल्गोरिथम किस अंदाज में काम करता है। उसका ये तीन जो मैंने आपको पहले बताया वो मेजर है, उनमें से ये दो सिग्नल की बुनियाद पर आपके होम पेज को एडजस्ट करता है। पहला परफॉर्मेंस, दूसरा पर्सनलाइजेशन। पहले वो परफॉर्मेंस देखेगा कि वीडियोस कौन सी बेस्ट है आपके लिए। उसमें पहली चीज़ आपको इंटरेस्ट है एक स्पेसिफिक चीज़ में, मिसाल के तौर पर आपको वॉचेस में इंटरेस्ट है, ठीक है, तब वो देखेगा कि कितनी कंपटीशन है, सब कुछ देख लिया उसने। अब उसने कहा कि इस इन हज़ार वीडियोस का परफॉर्मेंस अच्छी है, इस हज़ार में से इतनी वीडियोस की परफॉर्मेंस अच्छी है, वो उसको सिलेक्ट कर लेगा परफॉर्मेंस की बेस पर। परफॉर्मेंस में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, ठीक है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, सिर्फ मैं व्यूज़ या वॉच टाइम की बात नहीं कर रहा। उसके बाद वो देखेगा पर्सनलाइजेशन कि मेरा इस हज़ार वीडियोस के जो क्रिएटर हैं उससे किसी किस्म का कोई हिस्ट्री है क्या, बिहेवियर कुछ कोई और चीज़ मिलती है, अगर मिलती है तो वो फिर उन लोगों को पहले आपके होम पेज में दिखाना पसंद करेगा, ठीक है, वो उन लोगों को दिखाना पसंद करेगा जिसका आपसे थोड़ा बहुत ही पर्सनलाइजेशन मिलती है। अगर आप चाहें तो आप देख सकते हैं जिन लोगों को आपने सब्सक्राइब किया हुआ है या उनके वीडियोस आप अक्सर देखते हैं, वो आपके होम पेज पे उनकी वीडियोस ज़्यादा शो होंगी। अगर आप बिल्कुल न्यू है, आपका आईडी न्यू है सब कुछ, तो आपकी जो टॉप ट्रेंडिंग चीज़ें होंगी आपकी लोकेशन बेस्ड वो चीज़ें शो होंगी, क्योंकि फिर ना उसको आपकी पर्सनलाइजेशन का नहीं पता लेकिन उन वीडियोस की परफॉर्मेंस का पता है। तो ये दो सिग्नल्स काम करते हैं जब आप होम पेज, आप बेशक मोबाइल पे खोलें या डेस्कटॉप पे, जो आपको वीडियो सजेशन में आ रही होती है वो इन दो की बुनियाद पर शो होती है। ओके, जो दूसरा है वो है यूट्यूब का जो सजेस्टेड एल्गोरिथम है, सजेस्टेड वीडियो का एल्गोरिथम है, वो जो काम करता है वो तीन चीज़ें मेन है उसकी काम करने का स्टाइल। पहला कि उसने देखना है कि आपकी परफॉर्मेंस और पर्सनलाइजेशन के बाद वो देखेगा कि वीडियोस किस टाइप की वीडियोस आप ज़्यादातर देखते हैं, आपकी हिस्ट्री को वो देख रहा है पर्सनलाइजेशन के अंदर कि किस टाइप की वीडियोस आप अक्सर देखते हैं, ठीक है, और ऑफन वॉच टुगेदर, सॉरी इसके अंदर एक तो आपकी हिस्ट्री देख ली, सबको पता है कि आपकी एक स्पेसिफिक वॉचेस की आप देख रहे हैं वीडियो, स्पोर्ट्स वॉच की जो हमने अभी डाली है। अब इसके साथ से रिलेटेड जो है खास तौर पर जो एक साथ देखी जाती हो वो वीडियो दिखाएगा। मिसाल के तौर पर स्पोर्ट वॉचेस के साथ स्मार्ट वॉच ज़्यादातर लोग हो सकता है देखते हो, वो उसको सजेशन में रखेगा, ठीक है। लेकिन इसके अंदर वो ये चीज़ भी देखेगा कि रिलेटेड हो, कुछ ज़्यादा दूर दूर की चीज़ें ना हो, आपकी पर्सनलाइजेशन भी हो, परफॉर्मेंस भी देखे, साथ में वो उस वीडियो के लिहाज से रिलेटेड वीडियोस हो।
और आपकी जो तीसरा पॉइंट है वॉच इन द पास्ट, जो आपने पहले कभी देखी हो, आपकी हिस्ट्री जो है पास्ट में देखी है कोई वीडियो, उससे रिलेटेड चीज़ों को वो, वो आपकी, अ, सजेशन में रखेगा, सजेस्टेड वीडियोस में, क्योंकि ये सब आपके मेन चीज़ जो आ जाती है वही परफॉर्मेंस और पर्सनलाइजेशन में ही आ जाती है कि आपकी हिस्ट्री को उसको पता है कि आप किस टाइप की वीडियोस देखते हैं, उससे उससे रिलेटेड वीडियोस कौन सी हैं जो उसके साथ साथ देखी जाती है, या मेजोरिटी जो इंडस्ट्री में देखी जाती है उस वीडियो के साथ, वो उसको सजेस्ट करेगा। और एक लंबी लिस्ट होती है सजेशन के अंदर भी, और ऑलमोस्ट कभी कभार एक ही क्रिएटर की पाँच पाँच छः छः सात सात वीडियोस शो हो रही होती है, ठीक है। तो ये सब इसी वजह से होती है क्योंकि वो रिलेटेड होती हैं उस वीडियोस से, उस क्रिएटर से जिसकी वीडियो आप देख रहे हैं। यानी कि अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है मेरी काफ़ी सारी वीडियोस आपको सजेशन में शो हों, ठीक है। और ये चीज़ मैं आपको अभी भी दिखा सकता था, लेकिन हमारी अभी ये, अ, जो है ना फुल प्रेजेंटेशन का स्क्रीन ऑन है, तो आप खुद भी जाके देख सकते हैं। जो क्रिएटर आप वीडियो देख रहे हैं, सकते हो मेरा चैनल खोलें, इसकी एक वीडियो खोलें, तो आपको उसके सजेशन में मेरी वीडियो ज़्यादा दिखेंगी, बाकी उससे रिलेटेड वीडियोस भी और दिखेंगी, ठीक है। तो ये था सजेस्टेड वीडियो का एल्गोरिथम। उसके बाद आ जाते हैं हम सर्च की तरफ। सर्च में उन तीन को अलग रखते हैं आप, यानी कि एक परफॉर्मेंस में शामिल है लेकिन बाकी जो दो हैं वो इसमें शामिल नहीं है, एक एक्सटर्नल फैक्टर और दूसरा पर्सनलाइजेशन। अब आप सर्च कर रहे हैं, ठीक है। सर्च के अंदर आपको उसने आपके कीवर्ड की बुनियाद पर दिखाना है और आपकी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर, उस वीडियो की परफॉर्मेंस की बुनियाद पर दिखाना है, आपकी नहीं उस वीडियो की। यानी कि आप एक ने स्पेसिफिक वर्ड आपने सजेस्ट सॉरी सर्च किया तो वो देखेगा जो वीडियोस डालनी है उसके मेटा डेटा को वो चेक करेगा। मेटा डेटा किसे कहते हैं? वही टाइटल, डिस्क्रिप्शन वगैरह, टैग वगैरह और आपकी वीडियो की फाइल वगैरह, इन्हीं को मेटा डेटा कहा जाता है। तो उस मेटा डेटा को, वीडियोस की मेटा डेटा देखेगा, आपके कीवर्ड देखेगा, और वो फिर उन जो हज़ार वीडियो या दस हज़ार वीडियो जो उसको मिली है, जितनी भी मिली है, उनके सबके मेटा डेटा को देख के वो देखेगा कि परफॉर्मेंस किसकी बेस्ट है। जो सौ वीडियोस की परफॉर्मेंस भी बेस्ट है और मेटा डेटा भी मैच करता है आपके कीवर्ड से, उनको वो रैंक करके दिखा देगा। ये है उसका सर्च एल्गोरिथम जो मैंने बड़े आसान अल्फाजों में आपको बता दिया। परफॉर्मेंस में जैसे आपको कहा एक चीज़ मैटर नहीं करती कि सिर्फ मैं कहूँ कि व्यूज़ ज़्यादा व्यूज़ होंगे उसको दिखाएगा। मैंने आपको पिछले लेसन में दिखाया कि मेरे सिर्फ चंद हज़ार वाली व्यूज़ भी, वीडियो भी कई हज़ार वाले वीडियोज़ के साथ रैंक कर रही है, तो उसकी वजह से परफॉर्मेंस होती है। आपका क्लिक थ्रू रेट कैसा है, उसके वॉच टाइम कैसा है, आपको फीडबैक कैसे मिली हुई है, लाइक कर रहे हैं, डिसलाइक कर रहे हैं, कमेंट वगैरह, ये सब कुछ देखी जाएगी, मुकम्मल परफॉर्मेंस देखी जाएगी, फिर ही आपको की वीडियो को रैंक किया जाएगा। जैसे मैंने आपको कहा दो हज़ार पंद्रह सोलह के बाद सेटिस्फेक्शन का एल्गोरिथम काम कर रहा है। जितनी जिस वीडियो के साथ जो जितनी ज़्यादा सेटिस्फाइड है वो वीडियो ज़्यादा रैंक करेगी सर्च के अंदर भी और दूसरी जगहों पर भी, ठीक है। तो ये तीन एल्गोरिथम थे यूट्यूब के जो अभी काम कर रहे हैं दो हज़ार बाईस तक। उससे आगे चेंज होता है कुछ तो वो कुछ नहीं कहा जा सकता।
ठीक है, तो ये तीन चीज़ें आपने ध्यान में रखनी है कि आपको पता हो अगर आप होम पेज पे रैंक करना है तो आपने किस चीज़ों पे काम करना है, अगर आप सजेस्टेड वीडियोस में रैंक करना चाहते हैं तो आपको किन चीज़ों पे काम करना होगा, और अगर आप एल्गोरिथम में सॉरी सर्च के ऊपर रैंक करना चाहते हैं तो आपको किन चीज़ों को ऑप्टिमाइज करना होगा, कीवर्ड्स को और अपनी परफॉर्मेंस को, अपनी वीडियो की, बस। ठीक है, अब हम आगे जाके देखते हैं कि यूट्यूब के लिए हमें कौन सी टिप्स या स्ट्रेटजीज होंगी, अगर हम उन्हें फॉलो करें तो हमें एक अच्छे रिजल्ट मिलेगा, एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा यूट्यूब के ऊपर ग्रो करने के लिए। पहले आपके ज़ीरो सब्सक्राइबर हैं, लेकिन अब हम ग्रो करना चाह रहे हैं तो हमें क्या कुछ फॉलो करना चाहिए, बेशक वो आपका बिजनेस पेज हो, आपका क्रिएटर वाला पर्सनल पेज हो, जो भी आपके पेज की टाइप है उसके लिए मुख्तलिफ जो है ना स्ट्रेटजीज हो सकती हैं, टिप्स हो सकती हैं, लेकिन हम कुछ ऐसी बताने वाले हैं जो जनरल आपके तौर पे काम करेंगे। ऑलमोस्ट 19-20 का फ़र्क, किसी डिफरेंट टॉपिक कोई ऐसा निकल आता है यूनिक टॉपिक, तो हो सकता है कि ये काम ना करें, लेकिन इसमें ऐसी चीज़ें हैं जो जनरल हैं टोटल एल्गोरिथम के मुताबिक। जैसे हम पहले बात करते आ रहे हैं, यूट्यूब एक सर्च इंजन है, ठीक है, यूट्यूब एक सर्च इंजन है, वीडियो प्लेटफॉर्म है लेकिन सर्च इंजन है। तो पहली जो सबसे टिप है, अपने बेहतरीन अंदाज में कीवर्ड रिसर्च करनी है। मैं रिपीट करता हूँ एक चीज़ कि हमने आधे घंटे के अंदर ना सिर्फ कीवर्ड रिसर्च को थोड़ा देखा और हमने अपने वीडियो भी अपलोड कर दी, ठीक है। ये सिर्फ आपको लाइव दिखाने के लिए था कि हमने कीवर्ड रिसर्च करनी है, लेकिन कीवर्ड रिसर्च इससे ज़्यादा टाइम मांगेगी और आपने उसको देना होगा। 2 घंटे ले आपसे, 3 घंटे ले, लेकिन कीवर्ड रिसर्च बहुत ही ज़्यादा अहम टॉपिक है यूट्यूब की एसईओ के अंदर, क्योंकि पीछे एल्गोरिथम काम कर रहा है, कोई इंसान नहीं है जो हर वीडियो को रैंक करे। तो उस एल्गोरिथम काम की काम करने का एक स्टाइल है जो हम पीछे जाके देख के आए हैं, ठीक है। अगर हमने सर्च में रैंक करना है तो हमें कीवर्ड के ऊपर खास तौर पे काम करना होगा, बाकी सजेशन में हमने रैंक करना है तो उसकी डिफरेंट और एल्गोरिथम है, ठीक है, तो हम पीछे अभी देख के आए। तो अब पॉइंट यहाँ पर आ रहा है कि हमने कीवर्ड रिसर्च, उसके ऊपर अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं ना, और कीवर्ड रिसर्च हमेशा वीडियो क्रिएट करने से भी पहले की जाती है। वैसे जो एक अच्छे चैनल है, अगर उनको वाकई में अकल है तो वो पहले कीवर्ड रिसर्च पहले करेंगे, उसके बाद वीडियो बनाएंगे। उस वीडियो के जो कीवर्ड रिसर्च के मुताबिक हमें पता है कि ये हमारा मेन कीवर्ड है, ये हमारा टाइटल हो सकता है, उस टाइटल को भी, उस कीवर्ड को भी जहन में रखते हुए वो वीडियो बनाते हैं, अपने पूरा स्टोरी बोर्ड क्रिएट करते हैं कि हमने क्या-क्या बोलना है, किस अंदाजे में बोलना है, क्या हमारा स्टाइल होगा, क्या हमारी टून होगी, सब कुछ वो पहले सर्च कर चुके होते हैं। कीवर्ड उन्हें पता होता है ऑलमोस्ट कि ये हमारा मेन कीवर्ड है, इसके सपोर्टिंग कीवर्ड्स ये हैं, ये हमने अपनी वीडियो में बोलने भी है। जैसे मैंने आपको पहले बताया एसईओ में कि वीडियो के अंदर आपने बोलना भी है अपने मेन कीवर्ड को एक दो बार, और अगर स्क्रीन पे दिखा सकते हैं तो स्क्रीन पे भी दिखा दें।
ठीक है, ये सब चीज़ें मैटर करती हैं एसईओ के अंदर। लेकिन अगर आप कीवर्ड रिसर्च वीडियो बनाने की बात कर रहे हैं तो आपको पता ही नहीं है आपका मेन कीवर्ड, कीवर्ड कौन सा था और आपने उसको वीडियो में डालना है या नहीं डालना, वो आपको पता ही नहीं है। तो आपने कीवर्ड, मैंने आपको भी करके भी दिखाया कि हमने वो कीवर्ड डालने हैं जो लोग सर्च कर रहे हैं, हमने वो कीवर्ड नहीं डालना जो हमें पसंद है, ये जो हमें लगता है कि सही होगा। आपने सर्च करे बगैर कुछ भी फैसला नहीं करना। कभी कभार हमें लग रहा होता है कि बस यही सेम होगा, जैसे स्पोर्ट वॉच में बस मैं लिख रहा था स्पोर्ट वॉच बगैर स्पेस के, लेकिन जो सर्च हो रहा था वो स्पोर्ट्स स्पेस वॉच सर्च हो रहा था। ठीक है, तो आपने अपने जहन के मुताबिक नहीं चलना, आपने वो देखना है जो कस्टमर सर्च कर रहा है, जो वो लोग सर्च कर रहे हैं, क्योंकि हमारा जो गोल है वो उन लोगों को दिखाना है, तो जो वो सर्च कर रहे हैं हम वो डालेंगे ताकि हमारी वीडियो रैंक करे तो हमें कुछ फ़ायदा भी हो सके। क्लियर हो गया ये पॉइंट। कीवर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है यूट्यूब के अंदर। कीवर्ड रिसर्च के बगैर आपने वीडियो नहीं डालनी। ये पहला और अहम तरीन टॉपिक है यूट्यूब के अंदर। अगर ग्रो करना चाहते हैं तो आपकी कीवर्ड को आपको बहुत अच्छे से पता हो कौन सी वीडियो है, किस कीवर्ड पर रैंक करनी है। एक मेन कीवर्ड होगा, एक मेन कीवर्ड होगा और सिर्फ एक मेन कीवर्ड होगा, बाकी सारे उसके सपोर्टिंग कीवर्ड्स हो सकते हैं, दो या तीन या जितने भी आप रखना चाहें। आपको पहले पता हो आपकी वीडियो क्या है, उसके मुताबिक कीवर्ड रिसर्च, यानी कि जैसे मैंने आपको दिखाया कि ये वीडियो हमारी, इसकी कीवर्ड रिसर्च हम करने वाले हैं, एसईओ करने वाले हैं, क्योंकि वो शॉर्ट में आ जाती है तो वो शॉर्ट में चली गई, सैंतीस सेकंड की थी। तो, तो मैं अभी इसमें और चीज़ आ जाता हूँ। अब हमने कीवर्ड रिसर्च कर रहे हैं, तो कीवर्ड रिसर्च करने के बाद मैं आपको पहले बता के आ चुका हूँ कि वही कीवर्ड, मेन कीवर्ड जो आपका होगा वही आपका जो है ना फाइल का नाम भी होगा। ये मैं आपको अभी स्क्रीन पे भी दिखा रहा हूँ। उसी टाइप कीवर्ड को यूज़ करते हुए आपने एक कंपेलिंग और नेचुरल टाइटल बनाने की कोशिश करनी है, जैसे अभी हम करके आए हैं पहले। अगर हमारा यहाँ पर यूट्यूब एसईओ का हम कीवर्ड रखें तो हमारा जो टाइटल होगा वो YouTube SEO complete step by step tutorial. एक मिसाल कि यूट्यूब एसईओ हमारा मेन कीवर्ड हो गया। उसके बाद डिस्क्रिप्शन में भी आपने पहली दो लाइनों में अपने कीवर्ड को डालने की कोशिश करनी है, नेचुरली, ज़बरदस्ती नहीं, पढ़ने वाले को नेचुरल ही फील हो। और आपकी वीडियोस की स्क्रिप्ट के अंदर, यानी कि जब आप पढ़ रहे हैं, बोल रहे हैं, वीडियो में डाल रहे हैं कंटेंट, उसमें भी आपका मेन कीवर्ड होना चाहिए। ये वीडियो की ऑडियो एसईओ के अंदर बेस्ट काम करेगा, जो आने वाले फ्यूचर में एक अच्छी चीज़ होगी, क्योंकि लोग जितने आगे जा रहे हैं उतना सुस्त हो रहे हैं, सुस्त हो रहे हैं तो उन्हें टाइप करने का भी टाइम नहीं है, वो रास्ते में जाते हुए सर्च वॉइस के साथ सर्च कर रहे हैं। तो अब आपको अगर ऑप्टिमाइज करना है तो ऑडियो और ऑडियो एसईओ को भी सोचना होगा अभी से। तो इसलिए अपनी वीडियो स्क्रिप्ट में भी लाजमी डालें, ये काफ़ी फ़ायदेमंद है। ये चार चीज़ें एटलीस्ट कर लें, आपकी एसईओ काफ़ी पावरफुल रहेगी।
अच्छा, दूसरा पॉइंट, अच्छा यहाँ पर कोई सवाल है तो कर लें, नहीं है तो फिर क्लियर क्लियर लिख दें बगैर कोई ज़्यादा टाइम वेस्ट करे। ठीक है, दूसरा टॉपिक हमारा, <clears throat> दूसरा जो टिप है हमारी, मतलब यूट्यूब के अगर आप एल्गोरिथम को थोड़ा सा बाईपास करना चाह रहे हैं तो आपने थंबनेल ऐसा बनाना है जो समझ लो इररेजिस्टेबल हो, या तो फिर रेजिस्ट क्लिक ही लिखा है ना, यानी कि क्लिक करने के वो रेजिस्ट करे वो, लेकिन आपका जो थंबनेल है वो इररेजिस्टेबल हो, उसको इग्नोर ना किया जा सके, उस पर क्लिक करने पे मजबूर होने, या कम अज़ कम वो अट्रैक्टिव इतना हो कि लोग उसके ऊपर क्लिक करें। इसकी मैं बड़ी ही अच्छी मिसालें आपको दिखा सकता हूँ और मैं चाहूँगा कि आप देखें कि थंबनेल, एक अच्छा थंबनेल कैसा होता है। मैं इसकी स्क्रीन पे, यूट्यूब की स्क्रीन पे आता हूँ, क्योंकि जो थंबनेल है ना उसी में सबसे ज़्यादा मसले होते हैं कि वीडियो की एसईओ भी बड़ी बेहतरीन की है हमने, लेकिन थंबनेल ही ख़राब था हमारा। ठीक है, तो मैं अब थंबनेल आपको किसी भी उस इंडस्ट्री का दिखा सकता हूँ, लेकिन मैं अभी सिर्फ मैं आपको एक दो जो ब्रांड जानता हूँ, जैसे मैंने आपको बताया था विडाईक्यू, इसको यहाँ सर्च करता हूँ, यहाँ से ट्यूब बडी जो हमारा दो कंपटीटर है, ठीक है। अब इन दोनों का बस एक ही कंटेंट है, वो यूट्यूब के हिसाब से, वीडियोस के हिसाब से डालते हैं, चैनल के हिसाब से। मैं इनके आपको थंबनेल दिखाना चाह रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर आपको एसईओ का, अगर आप वीडियो एसईओ सीखना चाह रहे हैं तो इनके वीडियोस की एसईओ के ऊपर काफ़ी अच्छे ट्यूटोरियल मौजूद हैं। अब यहाँ देखें, इनके थंबनेल्स आप ज़रा चेक करें। टाइटल में इसमें डाल दिया इसने यूट्यूब वेयर्ड मोनेटाइजेशन अपडेट, एक टाइटल, एक यूनिक शुड यू वरी, एक टाइटल है यूनिक टाइटल, ठीक है, जो सर्च में शायद ना सर्च हो रहा हो, ठीक है, कि एग्जैक्ट यही चीज़ें सर्च नहीं हो रही होती, लेकिन यहाँ पर उन्होंने कीवर्ड भी डाला हुआ है अपना, वो कीवर्ड क्या है, मोनेटाइजेशन अपडेट, ठीक है। उसके बाद उन्होंने इस अंदाज में टाइटल डाला है जो उनको अट्रैक्ट कर रहा है, प्लस जो थंबनेल दिखा दिया, एक तरफ ग्रीन जो बिफोर का था पैसे ही पैसा दिखा दिया, दूसरी तरफ रेड दिखा दिया आफ्टर मोनेटाइजेशन की जो अपडेट आई है उसके बाद, ठीक है। ये एक अट्रैक्टिव थंबनेल है, एक यूनिक थंबनेल है। फिर ये वाला देखें, ठीक है, थंबनेल की आपको लातादाद मिसालें मिलेंगी और अट्रैक्टिव थंबनेल इन्हें कहा जाता है। अब कंटेंट इनका एक ही है, बस उन्हें पता है यूट्यूब के हिसाब से कुछ ना कुछ डालना है, और वो जो डाल रहे हैं तो जाहिर सी बात है उन्हें कुछ ना कुछ ऐसा डालना होगा कि उनके यूट्यूब वीडियोस वाले बार बार आके देखें। अब ये देखें, अब ये वीडियो I, any small channel can get discovered on YouTube in 2023, get YouTube पे सजेस्टेड, हज़ार सब्सक्राइबर और व्यूज़ और ये और वो, ठीक है। अट्रैक्टिव थंबनेल से मुराद आप किसी भी इंडस्ट्री में जाएं और अपने कंपटीटर, जो बड़े कंपटीटर्स हैं, अच्छे कंपटीटर्स हैं, उनको देखें कि उनके थंबनेल क्या है, कैसे हैं, अट्रैक्टिव हैं या नहीं है। हो सकता है कि अक्सर जो है ना थंबनेल अट्रैक्टिव ना बना रहे हो, लेकिन आपको आइडियाज़ मिल जाएंगे। आपका थंबनेल ही एक अच्छी चीज़ है जो लोगों को क्लिक करने पे मजबूर करेगा। ये कल चीज़ भी मैंने आपको समझाने की कोशिश की थी कि अगर आपका थंबनेल ही अच्छा नहीं है तो आप व्यूज़ क्या लेंगे, व्यूज़ नहीं ले पाएंगे फिर आप, ठीक है। तो इस चीज़ को आपने गौर करना है अपनी कि थंबनेल आपका क्लिकेबल हो, बेहतरीन, क्लिक बेट ना हो, क्लिकेबल हो, यानी कि इसमें फेक कुछ भी ना डाला हो आपने, अपने वीडियो के हिसाब से ही थंबनेल हो आपका। अच्छा, इसकी वजह सेम ही है, आपका कंटेंट जितना भी अच्छा है, मैं आपको अभी बता रहा था, आपका कंटेंट मैं कहूँ ज़बरदस्त है, वर्ल्ड, वर्ल्ड क्लास कंटेंट है, लेकिन थंबनेल आपका ख़राब है, तो लोगों को तो पहले थंबनेल दिखेगा, टाइटल दिखेगा, वही अच्छा नहीं है तो वो क्लिक कैसे करेंगे, वो आपके ऊपर ट्रस्ट कैसे करेंगे, वो आपको नहीं जानते बिल्कुल भी, न्यू है आप, ऑलमोस्ट नाइन्टी, एटी टू नाइन्टी परसेंट व्यूज़ बगैर नॉन सब्सक्राइबर से आते हैं, तो वो आपको जो ट्रस्ट करेंगे, क्लिक करेंगे, वो आपका थंबनेल और टाइटल मजबूर करेगा उनको क्लिक करने पे, थंबनेल पे या टाइटल पे, तो ही आपको व्यूज़ मिलेगा, फिर हमें पता चलेगा वो कंटेंट अच्छा था या बुरा था। तो थंबनेल और बहुत ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है। तो थंबनेल आप कस्टम आप बनाएं हमेशा, डिज़ाइन कस्टम डिज़ाइन आप डिज़ाइन करके अपलोड करें, फिर बेशक वो कैनवा पे करें या किसी सॉफ्टवेयर वगैरह को यूज़ करें, अडोब का या कुछ भी आप यूज़ करें वो आप कर सकते हैं। अगर आप किसी और क्लाइंट के लिए कर रहे हैं तो उससे ये चीज़ मांगें कि आप एक अच्छा थंबनेल हमें दें, ठीक है। ठीक है, ये चार पांच टिप है। क्लिक बेट आपने हर हाल में नहीं बनाना कि क्लिक बेट हो, क्लिक बेट नहीं चाहिए हमें। जो हमारा जो एग्जैक्ट काम है, जो हमारा वीडियो है, उसके मुताबिक हमने थंबनेल डालना है। और क्रिएटिविटी आप लोगों के पास बहुत है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह मैंने जो लोगों को बनाया है वो क्रिएटिव ही बनाया है, बस आपको जोर देने, जोर देने की ज़रूरत है अपने दिमाग के ऊपर। अच्छा, तीसरा जो पॉइंट है हमारा, keep people watching your video and all your videos. इसका क्या मतलब है कि यूट्यूब का गोल है कि ज़्यादा देर तक लोग प्लेटफॉर्म पे मौजूद रहे ताकि वो ज़्यादा ऐड दिखाए और ज़्यादा पैसे कमाए। अगर आप उसको ये गोल अचीव करने में मदद कर रहे हैं तो आपकी वीडियोस रैंक करेंगे। सबसे पहली चीज़ यहीं पर आपको बताता हूँ कि आप वीडियोस के अंदर, पहली चीज़ है कि उस वीडियोस के अंदर, वीडियो के अंदर आपका जो व्यूअर है वो अटैच हो जाए, ठीक है, वो अटैच कैसे होगा? आपने उसके एंड तक लेके जाने के लिए कोई ना कोई मटेरियल, कोई ना कोई चीज़ सोचनी होगी कंटेंट क्रिएट करने से पहले। आपको पता होना चाहिए कि ये पॉइंट ये पर्सन जानना चाहता है, तो वो उस वीडियो को, उस पॉइंट को आप दरमियान दरमियान में वक्फे वक्फे से बोलते रहें कि ये चीज़ हम आगे बताने वाले हैं, ये चीज़ हम आगे बताने वाले हैं, ये चीज़ हम आगे बताने वाले हैं, ठीक है, अभी बताने वाला हूँ, कुछ देर में बताने वाला हूँ, एंड में बताने वाला हूँ, ठीक है। इसलिए लफ्ज़ ऐसे होते हैं जो उसको पूरी वीडियो देखने के ऊपर रह, रहते हैं और वो नेचुरल अंदाज में होना चाहिए ताकि वो आपकी वीडियो के साथ अटैच रहे, इंगेज रहे, ठीक है। बस ये नहीं कि आप जानबूझ के ऐसा करें, नेचुरल अंदाज में कुछ ना कोई ना कोई वजह दे आपको, आप उसे, ताकि वो आपकी वीडियो को कंप्लीट देखे। जब आपकी वीडियो पे वो कंप्लीट देखेगा, पसंद करेगा, एक तो वॉच टाइम मिल रहा है आपको, फिर अगर वो पसंद कर रहा है तो आपको एक अच्छे सिग्नल यूट्यूब को जा रहे हैं परफॉर्मेंस के। उसके बाद सिर्फ यही नहीं कि बस वो उस वीडियो को देखे, आपने कोशिश करनी है कि वो आपकी दूसरी वीडियोस को भी देखे, ताकि आपकी जो चैनल के ऊपर उसका टाइम स्पेंड है वो ज़्यादा हो जाए। तो वो आप, आपका जो चैनल है उसकी पर्सनलाइजेशन में शामिल हो जाएगा, जिससे आपकी वीडियो उसके होम पेज पे भी शो होंगी, उसके सजेशन में भी शो होंगी। तो यानी कि यूट्यूब की सिर्फ सर्च से, एसईओ से ही नहीं, आपको रिकमेंडेशन से भी व्यूज़ आ रहे होंगे और ऑलमोस्ट 70% व्यूज़ रिकमेंडेशन से आते हैं, एसईओ से नहीं आते। एसईओ से सर्च करने के आते हैं, वो फ़ायदेमंद है, लेकिन रिकमेंडेशन से आते हैं। अच्छा, अब हमने कैसे बनाना है, पॉसिबल बनाना है कि एक पर्सन हमारी वीडियो, पहली वीडियो भी देखे, उसको देखने के बाद हमारी और वीडियोस भी देखे। तो उसके लिए क्या है, हम कार्ड लगाते हैं। मैंने अभी आपको कार्ड दिखाए थे कि हम कार्ड लगाते हैं मुख्तलिफ मुख्तलिफ रेलिवेंट वीडियोस का कार्ड। एक वीडियो देख रहे हैं मिसाल के तौर पर टिकटॉक एड्स की, तो मैंने उससे रेलिवेंट और डिफरेंट पॉपुलर टॉपिक जो टिकटॉक एड्स के थे मेरे चैनल पे, उनका कार्ड दिखा दिया। अब वो उसको देखते देखते उस वीडियो पे चला गया, उस वीडियो पे चला गया और पूरी प्लेलिस्ट को खुलवा दिया मैंने। तो मैंने क्या किया, अपने व्यूअर को डिस्ट्रीब्यूट कर दिया अपने ही दूसरे कंटेंट के ऊपर। तो मेरे जो चैनल का ज़्यादा कंटेंट था, जो टाइम स्पेंड था मेरे चैनल पे, वो ज़्यादा हुआ और मैं उसकी हिस्ट्री में शामिल हो गया। तो अब मैं उसकी होम पेज पे भी मेरी वीडियोस, नई वीडियो शो होगी और उसके सजेशन में भी शो होगी, ठीक है। अब ये एसईओ से नहीं हुआ, मेरे कंटेंट से और मेरी इस छोटी छोटी सी बेस्ट प्रैक्टिसेस की वजह से हुआ। मैंने कार्ड लगा दिया, मैंने एंड स्क्रीन लगा दी, जो एंड में वीडियो के एंड में तीस, आखिरी तीस सेकंड्स में या दस सेकंड में आप लगा सकते हो, ठीक है। उससे वो दूसरी वीडियो पे चला गया। प्लेलिस्ट बना लिया अपने एक ही सिमिलर वीडियोस की, तो उसने एक वीडियो देखी, फिर दूसरी देखी, फिर तीसरी देखी, वो कनेक्ट हो गया। ये भी एक अच्छा ऑप्शन होता है। उसके बाद अपनी आप वीडियोस के ऊपर वाटर मार्क्स लगा सकते हैं, जिससे उसे पता चले कि ये वीडियो किसकी है, और वो वापस सब्सक्रिप्शन वाटर मार्क के जरिए आपको और वीडियोस की तरफ भी अटैच हो। तो ये छोटी छोटी सी बेस्ट प्रैक्टिसेस हैं जो आपकी एसईओ के साथ साथ काम करती हैं आपको ज़्यादा व्यूज़ दिलवाने के लिए, ज़्यादा वॉच टाइम दिलवाने के लिए, ज़्यादा सब्सक्राइबर्स दिलवाने के लिए। अच्छा, अब जो चौथा हमारा पॉइंट है, तो सॉरी ये बिगिनर्स बिगिनिंग से स्टार्ट हो गई।
अच्छा, जो चौथा हमारा पॉइंट है वो attract views from other sources. क्या हमने सिर्फ एसईओ के ऊपर ही नहीं रहना, हमने सिर्फ ऑर्गेनिक मार्केटिंग के ऊपर ही नहीं रहना। अब हम बात कर रहे हैं ग्रोथ की यूट्यूब के ऊपर ना। अगर हमारा बजट है तो हम यूट्यूब ऐड के जरिए भी ग्रोथ ले सकते हैं। हम क्रॉस प्रमोटिंग करेंगे दूसरे सोशल मीडिया के ऊपर अगर हमारे वहाँ पर भी प्रेजेंस है। जैसा कि मेरा जो पेज है फेसबुक के ऊपर, तो मैंने अपने यूट्यूब की वीडियो का लिंक फेसबुक पेज पे भी डाल दिया, वहाँ से भी व्यूज़ आते हैं। मैं एक अक्सर एक बड़ी तादाद आती है तकरीबन, ठीक है, जो वहाँ से व्यूज़ आती है, देखती है मेरी वीडियो को, उससे मुझे परफॉर्मेंस के एक अच्छा सिग्नल जाता है। वो एक अच्छा सिग्नल मुझे आगे भी रैंक करने में मदद करता है। तो आप यूट्यूब ऐड के ज़रिए भी कर सकते हैं और क्रॉस प्रमोटिंग के ज़रिए भी कर सकते हैं। आप किसी फोरम को यूज़ कर सकते हैं, ब्लॉग को यूज़ कर सकते हैं, और मुख्तलिफ तरीके हैं जो मैंने अपने पिछले वीडियोज़ में भी आपको बताए थे। और अच्छा, यहाँ पर एक जो है ना गड़बड़ चलती है कि यूट्यूब ऐड से आने वाले या दूसरे सोशल मीडिया से आने वाले व्यूज़ को वो सही नहीं समझता यूट्यूब, तो ये चीज़ गलत है। यूट्यूब ने ये बाकायदा प्रोडक्ट टीम ने, यूट्यूब की प्रोडक्ट टीम ने बताया कि the algorithm only pays attention to how a video performs in context, कि वीडियो किस अंदाज में कितनी अच्छी परफॉर्म कर रही है, उसका वॉच टाइम, उसका engagement rate, like, dislike, comments, ये चीज़ें मैटर करती हैं। ये नहीं मैटर करता कि सोर्स क्या है उसका, ठीक है, सोर्स मैटर नहीं करता। हाँ, अगर आपका सोर्स किसी जो है ना बिहेवियर खराब है, एक ही एक ही आईपी से बाहर सारे व्यूज आ रहे हैं, ठीक है, और बोट्स के जरिए आ रहे हैं बार बार, तो वो तो आपके व्यूज भी रिमूव कर देगा यूट्यूब और आपकी वीडियो को भी डी रैंक कर देगा, वॉच टाइम भी रिमूव, सब्सक्राइबर भी रिमूव, ठीक है। बिहेवियर भी सही होना चाहिए, ठीक है। आपने यूट्यूब पे फेसबुक डालें तो वो मुख्तलिफ मुख्तलिफ आईपी वाले लोग आ रहे हैं, वो एक नेचुरल चीज़ है, उसको वो गलत नहीं मानेगा। हाँ, अगर आप कोई गल, अ, गलत चीज़ यूज़ कर रहे हैं, वाकई में कोई बोट्स यूज़ कर रहे हैं या जानबूझ के व्यूज़ ले रहे हैं, एक ही पर्सन दे रहे हैं आपको, तो ये गलत है एक, तो इसको वो रिमूव कर सकता है और आपकी वीडियो भी डी रैंक हो जाएगी। ये ब्लैक हैट टेक्निक में आता है। अच्छा, हमारा पांचवा पॉइंट, आपने इंगेज होना है अपने कमेंट्स के साथ, अपने, अपने कमेंट्स के साथ आपने इंगेज होना है और अपने से जो टॉपिक से रिलेटेड चैनल्स हैं उनके साथ भी इंगेज होना है, ठीक है। सिर्फ अपने कमेंट के साथ नहीं, उनके साथ भी इंगेज होना है। और इसका मैंने, मुझे खुद एक लाइव तजर्बा है इस चीज़ का, और माशाअल्लाह अल्लाह में इसको और तरक्की दे बंदे को, और उसका लाइव तजर्बा है कि वो इस अंदाज में काम करता था और अब उसके तकरीबन एक मिलियन सब्सक्राइबर के करीब वो पहुंचने वाले हैं, ठीक है। तो सिर्फ एक यही चीज़ कि वो अपने कमेंट के साथ भी इंगेज है, अपने टॉपिक से रिलेटेड दूसरे लोगों की वीडियोस के साथ भी इंगेज है, अगर वो रैंक कर रही है तो वो जाता है उस पर कमेंट करता है, फेक नहीं, एग्जैक्ट कमेंट करता है, अच्छा कमेंट करता है जो उस वीडियो से रिलेटेड होता है, ठीक है। तो एक रिलेशनशिप बन रहा है। ये पहले तो आप अपने खुद के कमेंट में कर रहे हैं तो आपका अपने कस्टमर के साथ रिलेशन बन रहा है, ठीक है, इंगेजमेंट बढ़ रही है, और फिर आप दूसरे क्रिएटर के साथ भी एक रिलेशनशिप बना रहे हैं और एक अच्छा सिग्नल यूट्यूब का मिलेगा एल्गोरिथम को, और वो एक अच्छी चीज़ मानेगा इस चीज़ को। तो लाजमी सी बात है कि आपने इंगेजमेंट तो बनानी है, लेकिन सिर्फ अक्सर लोग कहते हैं कि कमेंट में, अपने कमेंट में जवाब दे, ज़बरदस्त है। पहली चीज़ यही है कि हम अपने कमेंट में जवाब देंगे अपने यूज़र्स को, अपने व्यूवर्स को, लेकिन हम साथ में दूसरे जो क्रिएटर्स हैं उनके साथ भी इंगेज रखेंगे, ठीक है। अब मेरी अगर यूट्यूब चैनल पे देखता हूँ अभी, तो मिसाल के तौर पर हमारी वॉच वॉचेस का हमने वीडियो अपलोड किया है, तो मैं दूसरे वॉचेस अपलोड करने वाले जो बड़े ब्रांड्स होंगे या वो होंगे उनके साथ भी मैं इंगेज रहूँगा, ख़ास तौर पर उनकी लेटेस्ट वीडियोस जो आ रही होंगी, ठीक है। ये चीज़ भी आपने ज़हन में रखनी है। तो ये एक तो अच्छा कनेक्शन सा बनेगा उनके साथ भी, और दूसरा आपको एक अच्छा इंगेजमेंट का सिग्नल मिलेगा। अच्छा, एक सवाल आया है, वो मैं देख लेता हूँ पहले। देखिए, एक ही आईपी जो होती है उसे इंटरनेट प्रोटोकॉल बोलते हैं। एक एड्रेस होता है जो हर यूज़र का मोबाइल या इंटरनेट का एक होता है, ठीक है। आप लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं तो आपकी आईपी आप उससे ही एक पर्सन आपको व्यूज़ दे रहा है बार बार, दस व्यूज़ दे दिए, सौ दे दिए, हज़ार दे दिए, पॉसिबिलिटीज़ होती है बहुत सारी। तो अब वो व्यूज़ जो आ रहे हैं वो सारी उसको पता है कि एक स्पेसिफिक लोकेशन से बार बार व्यूज़ आ रहे हैं, क्यों भाई एक ही पर्सन बार बार एक ही क्रिएटर को देखे जा रहा है, तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं होती। फिर भी और कुछ लोग और बोट्स के तरीके यूज़ करते हैं, लेकिन मैं उनको खैर एक्सप्लेन नहीं कर सकता यहाँ पर क्या क्या तरीके होते हैं। लेकिन अगर फेक ले रहे हैं जानबूझ के तो फिर वो गलत है। हाँ, नेचुरली प्रमोट कर रहे हैं तो वो सही है, कोई मसला नहीं है यूट्यूब को इससे। छठा जो पॉइंट है वो बड़ा सिंपल सा पॉइंट है हमारा, give the people what they want. लोगों को वो दें जो वो चाहते हैं, ठीक है, जो वो चाहते हैं वो उन्हें प्रोवाइड करें अपने कंटेंट के अंदर, तो वो आपसे ज़्यादा देर तक रहेगा। ये मैं एल्गोरिथम में आपको पहले ही समझा के आ चुका हूँ कि अब जो 2016 के बाद से एल्गोरिथम काम कर रहा है वो है प्रायोरिटाइज कर रहा है सेटिस्फिकेशन को, सेटिस्फेक्शन को या सेटिस्फिकेशन को प्रमोट कर रहा है, वो प्रायोरिटाइज कर रहा है। अगर आपका कंटेंट एग्जैक्ट वो होगा जो लोग देखना चाहते हैं तो आपका कंटेंट पे वो ज़्यादा देर तक मौजूद रहेंगे, लाइक भी करके जाएंगे क्योंकि वो चाहते हैं वो ही तो देखना, ठीक है, कमेंट भी करके जाएंगे, ठीक है, सवाल होगा उनको कोई, और आप खुद उभार भी सकते हैं कि कमेंट करें, कोई भी मसला है आप नीचे मौजूद कमेंट करें सेक्शन में, हम इंशाल्लाह आपको ज़रूर रिप्लाई करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। कुछ भी तरीका हो सकता है, तो हम खुद उनको प्रमोट करते हैं, यार कमेंट करो, इंगेजमेंट होगी, एक अच्छा सिग्नल जाएगा, हमारा चैनल प्रमोट होगा, सब्सक्राइब का हम कॉल टू एक्शन दे देते हैं। इसी तरह से हमारा कंटेंट वो हो जो हमारे व्यूवर्स देखना चाहते हैं, ठीक है। और एग्जैक्ट वो चीज़ उन्हें मिले हमारी वीडियो से जो उनके मसलों को हल कर दे, फिर वो एक अच्छा स्ट्रॉन्ग कनेक्शन और रिलेशन बनेगा, तो फिर आप इजीली यूट्यूब के ऊपर स्पीड में ग्रो करेंगे। लेकिन अगर आप इस चीज़ के ऊपर फोकस नहीं करते, क्वालिटी के ऊपर, कंटेंट की क्वालिटी के ऊपर, और जो लोग देखना चाहते हैं उसकी चीज़ के ऊपर, तो फिर आपका जो ग्रोथ रेट है वो काफ़ी कम रहेगा। तो इस चीज़ के ऊपर, छठे इस पॉइंट के ऊपर आपने लाजमी तौर पे ध्यान देना है। अच्छा, सातवां पॉइंट फिर से, अ, हम एक और चीज़ पे आ गए, cross promote your own videos on YouTube. अब इसमें वो नहीं है कि हम, अ, जाके फेसबुक के ऊपर प्रमोट कर रहे हैं, हम वीडियो को यूट्यूब के ऊपर ही प्रमोट कर रहे हैं, अपनी ही वीडियो को खुद ही प्रमोट कर रहे हैं। इस चीज़ को ध्यान में दें कि आपने क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में अपनी वीडियोस का लिंक डाल सकते हैं, ठीक है, उसमें एक कॉल टू एक्शन दे सकते हैं। मिसाल के तौर पर अ, म, मेरी फेसबुक की वीडियोस हैं, मिसाल के तौर पर बाईस तेईस चौबीस कुछ वीडियोस हैं। तो अब मैंने क्या किया, उन हर वीडियोस के अंदर अपनी उस वीडियो की एक प्लेलिस्ट बनाई है मैंने फेसबुक एड मास्टरी की, मिसाल के तौर पर, वैसे बनाई भी है। तो अब क्या किया मैंने, उन तेईस के तेईस वीडियो में अपने उस प्लेलिस्ट का लिंक डाल दिया, ठीक है। अब एक पर्सन मेरी एक वीडियो देख रहा है तो उसको लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा कि भाई इसकी तो पूरी प्लेलिस्ट मौजूद है। वो प्लेलिस्ट पे क्लिक करेगा, सारी वीडियोस देखेगा मेरी, सारी नहीं देखेगा, एक से ज़्यादा वीडियोस देख के चला जाएगा। तो जो मेरा वॉच टाइम है एवरेज वो बढ़ जाएगा, टाइम स्पेंड है वो बढ़ जाएगा। अब मैंने एक वीडियो के जरिए अपने और वीडियोस को प्रमोट कर दिया, अपनी एक वीडियो के जरिए दूसरी वीडियोस को प्रमोट कर दिया। इसे हम कहते हैं cross promote on your own video on YouTube. इसका एक और तरीका ये है कि हम पूरी प्लेलिस्ट बना रहे हैं, ठीक है। अब एक प्लेलिस्ट एक वीडियो से हमें एक वॉच टाइम मिला, एक व्यूअर हमारी एक बड़ी वीडियो देख के चला गया, लेकिन अब मेरी तेईस वीडियोस की पूरी प्लेलिस्ट है, तो अब वो उससे रिलेटेड टॉपिक पे पहले इंटरेस्टेड था, उसने सारी वीडियोस को देखना, में से कुछ जो और उसको अच्छी लगी उसने वो भी देखी। तो मेरा जो मेन मकसद था वो ज़्यादा देर तक मैंने यूट्यूब के ऊपर उस यूज़र को रोक दिया, यूट्यूब खुश हो गया, उसने मुझे भी प्रमोट कर दिया, मेरी वीडियोस को रैंक करना स्टार्ट कर दिया, एक अच्छा सिग्नल मिला। मेन चीज़ वही है, आप उसके गोल में मदद करें, वो आपको प्रमोट करेगा। तो अब आप अपनी खुद की वीडियोस को अपने खुद के चैनल पे क्रॉस प्रमोट कर सकते हैं, कार्ड के जरिए, एंड स्क्रीन के जरिए, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक्स के जरिए, कमेंट्स के अंदर लिंक्स के जरिए, अपने कमेंट में लिंक करें और उसको पिन कर दें। ये सब चीज़ें पॉसिबल है अपनी ही वीडियो को क्रॉस प्रमोट करने के लिए। तो आपने अपने खुद की वीडियोस को भी क्रॉस प्रमोट करना नहीं भूलना अपने ही चैनल के ऊपर। एसईओ बेस्ट है, वो काम भी करती है, लेकिन ऑलमोस्ट जो ज़्यादा व्यूज़ आते हैं वो रिकमेंडेशन सिस्टम से आते हैं। ये मैं आपको बार बार रिपीट कर रहा हूँ। तो एसईओ भी हमने करनी है और रिकमेंडेशन सिस्टम पे भी हमने <clears throat> गौर करना है, ठीक है। अच्छा, हम सा-, आठवें पॉइंट में हम जाने वाले हैं। यहाँ पर कोई सवाल है तो पूछें, वरना वही क्लियर का लफ्ज लिख दें।
सवाल भी नहीं कर रहे, क्लियर भी नहीं लिख रहे, क्या हुआ, सो गए हो क्या? ठीक है, तो हम आप आठवें पॉइंट की तरफ आते हैं अपने, regular publish, regularly publish your YouTube content to social media. वापस से हम एक ही पॉइंट के ऊपर आ रहे हैं, और वो पॉइंट रिपीट करने की और एक अंदाज में दोबारा से एक नया टॉप, एडिट टॉपिक बनाने की वजह यह है कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि आप एक दूसरे के जो फॉलोअर्स हैं, एक से एक से ज़्यादा सोशल मीडिया के फॉलोअर्स को आपस में जो है ना कनेक्ट कर रहे हैं। अपने यूट्यूब चैनल के ऊपर आपने फेसबुक उसके लिंक डाले हैं, उसकी डिस्क्रिप्शन में आपने उनके लिंक डाले हैं, यूट्यूब फेसबुक के जो यूज फॉलोअर्स हैं उन्हें इस पे लेके आ रहे हैं, ठीक है। तो ये सब जो है ना आपस में खुश होता है, यानी कि अगर फेसबुक के फॉलोअर्स को आप यूट्यूब पे लेके जाएंगे, सॉरी फेसबुक के यूज़र को आप यूट्यूब पे लेके जाएंगे तो यूट्यूब खुश होगा इस चीज़ से, ठीक है, क्योंकि उसको यूज़र मिल रहा है एक अच्छी जगह से। सेम ऐसे ही फेस यूट्यूब से आप फेसबुक पे लेके आएंगे तो आपको अच्छे सिग्नल मिलेंगे, ये नहीं है कि उनके सिग्नल में किसी भी किस्म की खराबी आ रही हो। ये एक अच्छा, अ, सिग्नल्स हैं जो उनके एल्गोरिथम को जाते हैं अगर आप दूसरे सोशल मीडियाज़ को आपस में कनेक्ट कर दें। और ऑलमोस्ट ये चीज़ें आप लाइव देख रहे होते हैं और आप बस गौर नहीं कर रहे होते कि आपने देखा हो शायद कि टिकटॉक के बड़े स्टार्स जो टिकटॉक पे फेमस हो जाते हैं वो बेचारे यूट्यूब पे भी आ जाते हैं और वहाँ पर भी उनका चैनल काफ़ी सक्सेसफुली कामयाब हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर उनकी एक डेटाबेस है, एक फॉलोअर्स की बेस है जो वहाँ पर शिफ्ट हो गई, उनको इंस्टेंट ग्रोथ में हेल्प मिली, ठीक है। तो यही चीज़ काम आती है, अगर आपकी एक से ज़्यादा प्रेजेंस है तो उन सब में एक दूसरे, एक दूसरे के प्लेटफॉर्म को, एक दूसरे के कंटेंट को आप प्रमोट करें, ताकि आपको सिर्फ एक ही चीज़ पे ग्रो, ग्रो करने के बजाय आप सब में एक साथ ग्रो कर रहे होंगे। तो इस पॉइंट को भी आपने लाजमी जहन में रखना है। फिर दूसरा नौवां जो पॉइंट है वो ऑलमोस्ट मैं हर प्लेटफॉर्म के साथ ही बोलता हुआ आ रहा हूँ आपको, post your video at the right time. और आपको हर प्लेटफॉर्म की एनालिटिक्स के अंदर ये ऑप्शन मिल जाता है जो आपको बताता है कि आपकी कौन सा टाइमिंग बेस्ट है, जो जिस वक्त आपके मोस्टली जो व्यूवर्स हैं वो ऑनलाइन होते हैं, उस टाइम में आपने अपनी वीडियो को अपलोड करना है। अब ये चीज़ जहन में रखें आप अपनी, मशहूर कहावत है, जब लोहा गर्म होता है उसी वक्त हथौड़ा मारा जाता है, फिर वो सही अंदाज में तलवार बनता है, खंजर बनता है, कुछ भी समझ लें। तो जब लोहा गर्म है एंड उस टाइम पे आप अपनी वीडियो को पब्लिश करेंगे तो उस वक्त आपको ज़्यादा उस टाइम में कम टाइम में अच्छी इंगेजमेंट मिलेगी। और जो शॉर्ट टाइम में इंगेजमेंट होती है ना, वो एक अच्छा सिग्नल होता है वीडियो की परफॉर्मेंस को बताने का कि उसको हज़ार, मिसाल के तौर पर 500 इंप्रेशन मिले, उसमें से उसने 200 व्यूज़ ले लिए, क्योंकि एक्टिव थे उसके फॉलोअर्स, 200 व्यू ले लिए। तो ये अब देखें हम तकरीबन ऑलमोस्ट 40% उसकी जो है ना, अ, क्लिक थ्रू रेट था।
40%। और ये एक बहुत बड़ी क्लिक थ्रू रेट है और इस कम टाइम में उसकी हो सकता है एंगेजमेंट रेट भी अच्छा हो, तो वो इंस्टेंटली उसकी सजेशन में भी आएगी, वो वीडियो रिकमेंडेशन में भी आएगी, होम पेज पे भी आ सकती है और रैंकिंग में भी वो हाई पे जा सकती है। तो अगर आपका सिर्फ टाइम ही ख़राब है, हो सकता है कि आपके वो फॉलोअर्स ही ऑनलाइन नहीं थे, आपने उस टाइम पे डाल दिया, हो उसको आपको क्या हुआ, एक दो व्यूज़ मिले, तीन व्यूज़ मिले और आपकी वीडियो को, को जो इंस्टेंट ग्रोथ मिली थी वो नहीं मिल पाई। ठीक है, तो राइट टाइम आपने ढूंढना है अपना, कि ढूंढते रहना हर हाल में कि ये राइट टाइम है इस दिन का, हमने उसी दिन अपलोड करनी है। राइट टाइम सबसे अच्छी टेक्निक है, ये टैक्टिक है किसी भी प्लेटफॉर्म पे, फिर फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, टिकटॉक हो या यूट्यूब हो। हम ये चौथा प्लेटफॉर्म कवर कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। तो इन चारों में ये एक अहम चीज़ है और आगे भी इसकी अहमियत ऐसे ही बरकरार रहेगी। अच्छा, अब हम दसवें पॉइंट पर आ चुके हैं, जो मैं आपको पहले भी बता के आया हूँ कि यूज़ प्रीमियर। लेकिन मैंने साथ में एक और लफ्ज़ लिखा है इसमें, व्हेन मेक सेंस, जब ख़ास तौर पे ज़रूरी हो उस वक्त आप इसको लाजमी यूज़ करें। ये असल में करता क्या है, प्रीमियर जो है ना एक ऐसा कंटेंट है, समझ लें कंटेंट का सिर्फ एक छोटा सा ऑप्शन है कि वो लोगों को नोटिफाई करेगा। लेकिन यहाँ पर कुछ चीज़ें चेंज हो रही है <clears throat> कि जब हम वीडियो को पब्लिश करते हैं ना, हमारी वीडियो पब्लिश होती है नॉर्मली, तो एक नोटिफिकेशन चला गया कि इसकी वीडियो पर पब्लिश हुई है, एक नोटिफिकेशन चला गया। अब मैंने क्या किया, मैंने कल की वीडियो को आज पब्लिश स्केड्यूल पर लगा दिया और प्रीमियर कर दिया। ठीक है, जैसे मैंने प्रीमियर किया अभी के अभी, जैसे मैंने प्रीमियर किया उसको एक नोटिफिकेशन चला गया कि ये वीडियो कल इस तारीख को पब्लिश होगी। एक नोटिफिकेशन अब चला गया मुझे। एक जब प्रीमियर होने वाली होगी, मिसाल के तौर पर रात को दस बजे, साढ़े नौ बजे उसे दूसरा नोटिफिकेशन जाएगा कि आपकी ये वीडियो प्रीमियर होने वाली है, यानी कि आपके जिसको उसने फॉलो किया हुआ है। दूसरा नोटिफिकेशन हो गया। तीसरा नोटिफिकेशन जब वो प्रीमियर पब्लिश हो चुकी होगी, हो जाएगी, यानी कि दस बजे एंड दस बजे उसको तीसरा प्रीमियर का ऑप्शन नोटिफिकेशन जाएगा कि ये वीडियो सब प्रीमियरिंग पर है, जाओ वॉच करो। यानी कि तीन नोटिफिकेशन जा रहे हैं मेरे फॉलोअर्स को। ठीक है, जबकि जो आम वीडियो मैं अपलोड कर रहा हूँ उसमें सिर्फ एक नोटिफिकेशन जा रहा है। जो नोटिफिकेशन का एवरेज वॉच टाइम होता है वो कम होता है, यानी कि बहुत कम लोग नोटिफिकेशन के जरिए आके वीडियो को देखते हैं, ठीक है, एक ही नोटिफिकेशन जा रहा है। लेकिन अब मैं तीन नोटिफिकेशन भेज रहा हूँ तो मेरे जो चांसेस हैं वो तीन गुना ज़्यादा है एक आम पब्लिश से। तो अगर आप किसी टाइम में प्रीमियर को यूज़ कर सकते हैं किसी भी वक्त किसी खास वीडियो में, तो आप लाजमी तौर पे प्रीमियर के ऑप्शन को यूज़ करें। ये आपके जो फॉलोअर्स हैं उनके लिए बेस्ट है कि वो लोग आके समझ लो उनको एक रिकॉल रिकॉल तीन दफ़ा रिकॉलिंग जा रही है, वो आपकी वीडियो को देख लें। और आपका जो सब्सक्राइबर का बेस है वो मेन है, क्योंकि वो ऑलरेडी आपको जानते हैं, आपके कंटेंट को पसंद करते हैं, आपको फॉलो किया हुआ है, तो वो आके देखेंगे भी। और कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो ना चाहते हुए भी लाइक कर देते हैं, पहले देखने से पहले भी लाइक कर दिया।
ठीक है, तो आपको एक अच्छा सिग्नल मिलेगा। तो बेस्ट है कि आप प्रीमियर के ऑप्शन को यूज़ करें जब आप कर सकते हैं। अगर किसी वजह से आप यूज़ नहीं कर सकते तो फिर आपकी मजबूरी है, लेकिन इसमें मजबूरी मैं आपको समझाता हूँ। मेरा एक ऐसा चैनल था जिसके ऊपर के लिंक बताना जो होता था वो मेन होता था कि लोग लिंक पे जाके उसको काम को करते थे। तो अगर मैं प्रीमियर करता था तो लिंक वो ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन में शो हो रहा है, अब वो वीडियो देखने से भी पहले उस पर लिंक पे क्लिक करके वो चले गए, वो वीडियो ही नहीं दिखी। ठीक है, वीडियो प्रीमियर हुई कि वो देखी नहीं, क्योंकि वो तो पहले ही काम हो गया उनका। तो ऐसी सूरत में आप प्रीमियर ना करें तो आपको पता होगा कि कौन सी टॉपिक आपका बेस्ट है। तो जो कहीं पर अगर आप प्रीमियर यूज़ कर सकते हैं तो लाजमी तौर पर प्रीमियर यूज़ करें और एक दिन पहले ही स्केड्यूल पे लगा दें, तो ये बेस्ट ऑप्शन है आपके लिए और एक काफ़ी ज़्यादा पावरफुल अंदाज में काम करेगा ये। ठीक है, तो ये हमने 10 टिप थी जो मैंने आपको दी है इस वीडियो के अंदर। हमने एल्गोरिथम को भी कवर किया और जो है ना कि एल्गोरिथम किस तरह काम करता है, एसईओ की सारी बेस्ट चीज़ें हमने देखी पिछले लेसन में, और यहाँ पर हमने टिप्स भी देख ली। अब यहाँ पर सिंपल अंदाज में हाँ, मैं आपको बताना चाहूँगा, कोई भी चैनल ग्रो करता है ना उसके डेड भी हो, हो सकता है वो। ठीक है, मेन जो गलतियाँ जो होती हैं मैं वो कुछ आपको कॉमन बताना चाहता हूँ। मेन चीज़ ये है कि अब मैंने मेरे एक से ज़्यादा चैनल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह पहले, और कुछ मोनेटाइज भी हैं और कुछ नहीं भी हैं, और कुछ ये मेरा लेटेस्ट चैनल भी है अपना पर्सनल, बाकी दूसरे टॉपिक हैं। तो उन सबसे जो एक्सपीरियंस मुझे मिला पर्सनल भी और क्लाइंट के साथ भी काम किया, उन क्लाइंट के साथ भी काम किया अल्हम्दुलिल्लाह जिनके मिलियंस के अंदर फॉलोवर्स हैं यूएसए के बेस्ट बड़े अच्छे क्रिएटर्स। तो ये जो एक्सपीरियंस है, मेन चीज़ यूट्यूब के ऊपर क्वालिटी मैटर करती है, खास तौर पर 2016 के बाद तो क्वालिटी का जो कंटेंट है सिर्फ वही जीतेगा, क्वालिटी का। दूसरी चीज़, पाकिस्तान में कुछ ऐसे भी क्रिएटर हैं जिनमें इतना जादू है बेचारों के अंदर कि वो चीज़ भी पूरी नहीं बता रहे होते, लेकिन देखने वाले को ऐसा लगता है कि वो सब कुछ बता गया। ठीक है, यानी कि उसने कुछ बताया भी नहीं और बता भी गई, एक अच्छी लेवल की स्किल है उनकी। तो बहरहाल क्योंकि वो कंटेंट क्वालिटी का लगता है तो लोग उसको देखते भी हैं और वो अच्छे खासे सब्सक्राइबर्स फॉलोअर्स भी करवा गए। लेकिन यूट्यूब के ऊपर क्वालिटी मैटर करती है, उसके बाद कंसिस्टेंसी उसके ऊपर मैटर करती है कि आप अगर एक वीडियो महीने में एक वीडियो डाल रहे हैं तो आप नॉन स्टॉप महीने में एक वीडियो सेम टाइम पे डालते रहें। ठीक है, यूट्यूब को पता चल जाएगा कि ये चैनल एक्टिव है, डेड नहीं है। ठीक है, अगर हफ्ते में एक डालें तो एक हफ्ते में लाजमी डालें, फिर अगर दिन में एक डालें तो फिर दिन में एक डालें। ठीक है, इसमें आपकी ना गैप कम से कम आए तो बेस्ट है, ताकि एक रेगुलर चीज़ें बन जाए। और हो सकता है कि आपने बड़े यूट्यूबर्स देखे हों जिन्होंने बाकायदा लिखा होता है कि मंडे या सैटरडे, ये दो दिन या कोई तीन दिन रख देता है, या कुछ कहते हैं कि हर न्यू वीडियो एवरी डे।
बाकायदा अपने बैनर में डाल देते हैं ताकि जो उनके जो फॉलोवर्स हैं देख सकें कि उन्होंने नेक्स्ट वीडियो कब आने वाली है। तो ये एक, एक अच्छी चीज़ है और वे एक रेगुलरली उसी दिनों में अपलोड करते रहते हैं। तो ये एक अच्छी चीज़ है कि आपके जो चैनल है वो इजीली ग्रो करता रहता है उसकी सिर्फ कंसिस्टेंसी की वजह से, रेगुलर होने की वजह से। ये करें एसईओ को प्रॉपर अंदाज में हर वीडियो को सेटअप करते रहें। पहले आपकी एक वीडियो की एसईओ हुई है, वो शायद पाँच दस व्यूज़ सौ व्यूज़ ले रही है आपकी, फिर आपकी जब सौ वीडियोज़ की एसईओ हो जाएगी तो सारे व्यूज़ ले रही होगी। आपका ये समझ लो एक किस्म का क्वांटम इफेक्ट बन गया, क्वांटम इफेक्ट कह लें या कुछ भी कह लें आप इसे। तो ये एक, एक ऐसी चीज़ है जो पावरफुल है। एसईओ एक किस्म की इन्वेस्टमेंट है आपके चैनल के ऊपर जो आप कर रहे हैं, टाइम की, मेहनत की। उसके बाद जब सौ वीडियोज़ होंगी तो वो एक किस्म की बहुत ही बड़ी तादाद होगी जो आपको व्यूज़ दिलवा रही होगी और आपके सब्सक्राइबर की तादाद बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी। अभी देख लें, पहले ये देख लें कि पहले जो हज़ार सब्सक्राइबर है वो मुश्किल होते हैं बहुत। उसके बाद जब आपके दो हज़ार, पाँच हज़ार, यहाँ के दस हज़ार सब्सक्राइबर हो जाए तो उसकी वक्त आपके जो चैनल की ग्रोथ है वो काफ़ी तेज़ हो जाती है और बाकी सब्सक्राइबर काफ़ी तेज़ी से होते हैं आपके। अगर कंटेंट आपका अच्छा है, रेगुलर आप पोस्ट कर रहे हैं और आपकी एसईओ भी प्रॉपर कर रहे हैं, ये तीन चीज़ें बहुत हैं आपके लिए यूट्यूब के ऊपर तेज़ी से ग्रो करने के लिए। ईजिली सुकून से काम करते रहें, मेहनत करते रहें, यूट्यूब के ऊपर ग्रोथ आपको मिल जाएगी। अच्छा, एक सवाल आप भी पूछा है, हम सवालों की तरफ ये आ रहे हैं। यहाँ पर हमारा जो लेसन है वो हो गया कंप्लीट इसका। अब हम सवाल की तरफ आ रहे हैं। एक सवाल पूछा है, अगर एक बार गैप आ जाए तो फिर क्या होगा? देखिए, एक आध बार की कुछ नहीं होता, हम किसी वजह से एक आध बार गैप आ गया तो कोई मसला नहीं है, लेकिन मैंने खुद अपने पर्सनल चैनल को देखा है कि उस पर कुछ महीने का, कम से कम एक या दो महीने का गैप आ गया, वो ऑलमोस्ट डेड हुआ पड़ा है। ठीक है, ऑलमोस्ट डेड है। अगर मैं उसे दोबारा से स्टार्ट करना चाहूँगा तो उसको मुझे तीन, दो तीन, दो तीन महीने फिर से लग जाएंगे उसको दोबारा से रिन्यू करने में, लेकिन वो ऑलमोस्ट डेड है। और मेरा खुद का पर्सनल एक और चैनल भी है जिसमें दो तीन हज़ार प्लस सब्सक्राइबर इस वक्त भी मौजूद हैं, वो भी ऑलमोस्ट डेड है क्योंकि मैं उस पर काम ही नहीं करता, कोई अपलोड वगैरह नहीं करता। तो इस तरह की सिचुएशन तो बिल्कुल भी ना हो, ठीक है। और एक आध दिन की मसला अगर महीने में पड़ जाता है तो कोई, अ, इतनी बड़ी बात नहीं है, लेकिन कोशिश करें कि रेगुलर रहे आपकी। अच्छा, इसके अलावा कोई सवाल किसी का? देखिए, यहाँ पर जो सवाल और जवाब होते हैं ना, और उसका मेन मकसद यहीं पर जवाब देने का और सवाल करवाने का यही होता है कि एक बंदे के सवाल से बाकी लोगों को भी उस सवाल का जवाब मिल जाता है। हो सकता है कि उनके जहन में और वो पूछ ना पा रहे हों या फिर उनको कुछ गलत फहमी हो उस सवाल के लिहाज से, तो सब क्लियर हो जाती है। तो यहाँ पर खुल के सवाल पूछा करें, इसकी कोई मैं एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं लेने वाला, जो ले लिया मैंने आपसे ले लिया, ठीक है, कोई भी चार्ज नहीं है, बिल्कुल मुफ्त है मतलब सवाल, तो आप बेझिझक खुल के सवाल पूछा करें।
फेसबुक की बिजनेस सूट ऐप ठीक है, बिल्कुल बेस्ट है, जबकि बेहतरीन है। उसके अंदाज में आप काम उस पर यानी कि अच्छे अंदाज में आप कंट्रोल कर सकते हैं अपने कंटेंट को, और बेस्ट है वो। उसमें तो क्या, उसमें कोई मसला नहीं है। या आपको कोई शो हो रहा है मसला? अच्छा, इसके अलावा कोई सवाल? देखिए ये भी एक अच्छी चीज़ है। जाहिर सी बात है ग्रुप के अंदर तीस चालीस बंदे हैं, अगर वो ऐसा करना चाहें तो ये कि आपके इस चैनल को कम से कम चालीस पचास सब्सक्राइबर मिल जाएंगे। लेकिन अब आप खुद देखें, ये जो ऑनेस्ट चीज़ है कि ये सब ने आपको समझ लो भाईचारे की मदद से अब आप, आप लोगों ने आपस में सब्सक्राइब कर लिया, लेकिन अब ये इंटरेस्टेड तो नहीं है ना कंटेंट में आपके, मतलब आपका क्या कंटेंट है हमें नहीं पता, उसको नहीं पता, तो अभी इंटरेस्टेड नहीं है तो अपनी डेली की रूटीन में, बिजी रूटीन में वो शायद आपके कंटेंट को ना देख पाए। तो अब वो नहीं देख पा रहे तो ऑलमोस्ट आपके लिए कोई फ़ायदा नहीं है यूट्यूब के ऊपर। तो ईजिली ज़ीरो से ग्रो करेंगे तो भी आपको फ़ायदा मिल जाएगा इस चीज़ का। बीस तीस पचास सौ ऐसे फॉलोवर या सब्सक्राइबर जो एक्टिव ना हो आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं है। इसके अलावा कोई सवाल? ठीक है, कोई सवाल सोचें थोड़ा सा, कोई अच्छा सा सवाल ही पूछ लें, वरना मैंने आप लोगों के लिए क्विज बनाई हुई है, उनका जवाब दें। स्क्रीनशॉट शेयर किया करें कितने अटेम्प्ट में आपने वो क्विज कंप्लीट की है। वैसे तीन चार सवाल ही रखता हूँ मैं, लेकिन उम्मीद है कि वो आसान होते होंगे इंशाल्लाह आपके लिए। वैसे व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है तो आप क्विज के स्क्रीनशॉट शेयर किया करें कितने नंबर परसेंटेज के साथ आप लोगों ने कामयाबी हासिल की और कितने अटेम्प्ट्स में किए, ताकि आपको पता चल सके कि तीन से चार सवाल वो भी सिर्फ उसी टॉपिक के से रिलेटेड पूछे जो हमने पीछे कवर किया होता है। अगर वो भी हम नहीं कर पाते तो उसका मतलब ये है कि हमने उस टॉपिक को सोते हुए देखा था, जागते हुए नहीं देखा था। देखिए मैंने आपको पहले बताया यूट्यूब के ऊपर पर्सनल या बिजनेस चैनल नहीं होते, ये एक पर्सनल आपकी आईडी है या फिर ब्रांड अकाउंट है, दोनों ही बेस्ट है। ब्रांड अकाउंट एहतियातन अच्छा है, बेस्ट दोनों ही है, कोई फ़र्क नहीं है किसी किस्म का भी। ब्रांड अकाउंट सिर्फ एहतियात के तौर पर मैं रिकमेंड करता हूँ किसी भी पर्सन को, वो ज़्यादा सेफ है, आपकी पर्सनल आईडी महफूज रहती है। आपका पर्स, आपका एआई जो ब्रांड अकाउंट है अगर वो टर्मिनेट हो जाए किसी वजह से तो सिर्फ ब्रांड अकाउंट टर्मिनेट होगा, बाकी आप बचे रहेंगे। तो बेस्ट है आप ब्रांड अकाउंट की तरफ ही रहें, और वो क्रिएट करना कौन सा मुश्किल है, एक मिनट के अंदर क्रिएट हो जाता है।
ठीक है, मुझे लगता है सारे सवाल कंप्लीट हो गए आपके और कोई सवाल नहीं है, तो फिर हम सच में अल्लाह हाफिज़ कहते हैं। मिलते हैं इंशाअल्लाह सोमवार वाले दिन, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।